अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, aneeza novels में आपका वेलकम है। नॉवल नेम है shama e ulfat by ayan Khan. Last episode. Shayan और आलम पूरी तरह से फ़ोन में आने वाली बातों को सुन रहे थे। अनाबिया शायद फ़ोन रख कर चली गई थी, पर अगली आने वाली आवाज़ ने आलम के जलते दिल पर मरहम की तरह काम किया था। अनाबिया भी, मेरी परसों की फ़्लाइट है और शुक्र है मेरा पेपर वर्क कंप्लीट हो चुका है। इस आवाज़ को सुनते ही आलम को लगा था वो वापस से इस दुनिया में आ गया हो। इसकी सांस फिर से आने लगी, जो चेहरे पर आने वाली मुस्कुराहट इस बात का सबूत थी। आलम ने शुक्र के आलम में सर चेहरे से टिका लिया था। अल्लाह, मैं तेरी किस किस नियामत का शुक्र अदा करूं। माजरात होते हैं, आज मैंने जान लिया है, मेरी नैन को लौटा दिया आपने। रोते हुए बोला तो शान ने कॉल बंद कर दी थी। शान इसको मुस्कुराते हुए देखकर मुस्कुराया था। शान, अनाबिया को दोबारा कॉल करूं ताकि इसे शक ना हो कि हमें कुछ मालूम पड़ा है। जी भाई। और फिर दोबारा से अनाबिया को कॉल की। आप ही कॉल बंद क्यों कर दी, मैं कुछ पूछा है आपसे। कॉल उठाने पर जब शान बोला तो दूसरी तरफ साइम था। क्या बात है शान? अनाबिया तो किचन में है, पर तुम मुझे बता दो। साइम के बोलने पर आलम के इशारा करने पर शान फिर से बोला, भाई क्या हुरैन जिंदा है? प्लीज़ बता दे। आलम भाई बिल्कुल ठीक नहीं है और अब वो तुर्की जा रहे हैं कल, हमेशा के लिए, प्लीज़ बता दे। शान की बात सुनकर पहले तो सैम हैरान हुआ, फिर खुद को संभाल कर बोला, तुम्हें किसने कह दिया वो जिंदा है? तुम्हारे सामने ही तो था सब। हम इस इंसान को पकड़ कर मार चुके हैं जिसने हुरैन के साथ ये सब किया था। इसी ने बताया कि सब वो जिंदा थी। शान के बोलने पर साइम ने गहरा सांस लिया। अच्छा है, उस इंसान को सज़ा मिली है ना, जिंदा थी हुरैन पर अब नहीं है, वो जिंदा मर चुकी है। यहाँ लेकर आया था मैं उसे, पर अब वो नहीं है वो। साइम ने कहते ही कॉल बंद कर दी थी। सबको सज़ा मिलेगी, मेरी नैन को मुझसे दूर करने की सज़ा बहुत सख्त। तुम्हें आना होगा मेरे पास और इस बात का इकरार भी तुम खुद करोगे कि तुम जिंदा हो। आलम एक सोच के मुताबिक बोला, भाई प्लीज़ अब आपको प्लान के मुताबिक कल तुर्की के लिए नहीं जाना है, मतलब नाटक करना है ताकि हुरैन आप आराम से यहाँ आ सके और फिर हम हुरैन को पकड़ लेंगे। फिर आपका जैसा दिल किया उसे मना लेना। शान पूरी समझदारी से बोला, हम्म तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो, सारी इन्फॉर्मेशन निकालनी पड़ेगी कि वो क्यों और कब कहाँ रह गई सब कुछ। आलम पर सोच लहजे में बोला, जिस पर शान ने भी सर हिलाया था। रात का पहर हुआ था जब एक इंसान रोज़ाना इसके पास बैठकर सारे दिन की बातें करता और इससे अपने ना कुर्ता गुनाह की माफ़ी मांगता। वो रोज़ाना इसके पास बैठकर टूटता था। उस बेड पर लेटी हस्ती को साथ जुड़ा हर शख्स ही टूट चुका था। इसके बाद ज़ैन इसके बेड के पास बैठा इसे बातें कर रहा था। रात का ये वक्त होता जब mahanoor के पास कोई नहीं होता, क्योंकि ये दो घंटे उसके पास नर्स इसका प्रॉपर चेकअप करती, पर इन दो घंटों में एक घंटा ज़ैन इसके पास रहता और इससे इस चीज़ की माफ़ी मांगता जो इसने नहीं किया।
ज़रमीन एक दिन जैन से लड़कर इसे अस्पताल से निकाल दिया था। महानूर के साथ जब ये हुआ था, वो तब से जैन के साथ ही नहीं रह रही थी। इसकी रात हॉस्पिटल में और दिन ऑफिस में गुजर जाता। इसका एक तरह से ये घर ही बन चुका था। महानूर के पास शान भी रहता था। इस वक्त दोनों बाहर कॉरिडोर में थे। उठ जाओ महानूर बच्चे, अपने भाई का इतनी बड़ी सज़ा मत दो। अब बिल्कुल टूट चुका हूँ, एक दफ़ा माफ़ कर दो, मेरी वजह से तुम्हारा बच्चा तक मुझसे तुमसे छीन गया। जैन इसके पास बैठा बोला था और इसी तरह उसे बातें करने के बाद उठा था और इसकी तरफ देखते हुए पीछे हट गया और अपने सर पर हुडी के कैप पहनकर जैसे आया था वैसे वापस चला गया। पर वो नहीं जानता था जिनसे वो छुपा कर आता है वो सब इसकी हकीकत जानते। ज़रमीन और शाहान जानते थे कि जैन का यहाँ आना सब कुछ, पर वो चुप थे क्योंकि वो नहीं जानते थे जैन को इस चीज़ से आगाह करके और सब जानने के बाद भी यहाँ आना बंद कर दे। अनाबिया शान की कॉल थी। साइम बोला तो अनाबिया ने भी उसकी तरफ देखा और वहाँ बैठे हर इंसान ने उसकी तरफ देखा। इनको शक हो चुका है हुर के बारे में। अनाबिया बोली तो साइम ने भी सर हिलाया। मैंने कहा है कि हुरैन नहीं है। अनाबिया सर को झुका गई। बेटा किसी न किसी दिन तो मालूम हो जाएगा सबको, तब हम क्या करेंगे, और वैसे भी आलम के निकाह में है वो। मिसेस सुलेमान साइम को बोली, मम्मा मैं आलम को बताना चाहता था पर हुरैन ने इनकार कर दिया था तभी, वरना मैं तो इसे तभी बता देता। साइम बोला तो मिसेस सुलेमान और सुलेमान साहब दोनों ने इसकी तरफ देखा। प्लीज़ भाई, मैं नहीं चाहती कि आप इनको मेरे बारे में बताएं। आप देख रहे हैं ये दाग, मैं इनके साथ शाहजी के सामने नहीं जा सकती है। हुरैन रोते हुए इनसे बोली, पर यह सब तो किस्मत का लिखा था, अब तो काफ़ी हद तक सब ठीक हो चुका है। हुरैन तुम्हें उसे बता देना चाहिए, वो खुद ठीक नहीं है। सुलेमान साहब बोले, बाबा एक ना एक दिन ठीक हो जाएंगे, शाहजी शादी भी कर लेंगे। वो बहुत ज़ब्त से बोली, पर अगर मैं इनके पास गई तो उन्होंने मेरे ये निशान देखे और मुझे धुतकार दिया तो मैं ज़िंदा नहीं रह पाऊंगी। ये बदनुमा है बाबा, बहुत तकलीफ़ देते हैं मुझे। तो शाहजी को कितनी तकलीफ़ होगी। इसने रोते हुए अपनी गर्दन पर बने बदनुमा दाग को जो झुर्रियों की सूरत में थे इनकी तरफ इशारा करते बोली, हुरैन बच्चे ये सर्जरी से ठीक हो जाएंगे। साइम के बोलने पर वो तलक सा मुस्कुराए, जी भाई हो जाएंगे शायद, मेरा काम है पाकिस्तान, जैसे ही वो ख़त्म होगा मैं वापस आ जाऊंगी और यहाँ अपनी डिग्री भी फिर से शुरू करूँगी। हुरैन ना उम्मीदी से बोलते हुए वहाँ से उठकर चली गई थी। पीछे वो सब इसको जाते हुए देखते रह गए। साइम प्लीज़ शान को बता देती हूँ मैं कि हुरैन ज़िंदा है, क्या मालूम सब ठीक हो जाए। अनाबिया ने उसकी तरफ देखते हुए कहा तो मिसेस सुलेमान ने भी सर हिलाया था। हम्म देखते हैं, साइम बोला तो वो दोनों एक दूसरे को बस देख कर रह गई। ज़रमीन ऑफिस में बैठी हुई थी और अब से ऑफिस को जैन ही दिख रहा था। ज़रमीन का ज़्यादा काम ही बॉस के साथ होता था, इसीलिए वो थोड़ी परेशान सी थी। ज़रमीन, काश मैं तुम्हारी जगह होती तो सारा दिन बॉस के आगे पीछे फिरती। इसकी एक दोस्त बोली, जिस पर ज़रमीन ने बेजारी से उसे देखा। ये लो फाइल और मेरी जगह तुम दे आओ। ज़रमीन इसे फाइल देते हुए बोली, जिसको वो थाम कर खुशी खुशी अंदर रूम की तरफ बढ़ गई। ज़रमीन शुक्र का सांस लेते हुए काम में मसरूफ़ हो गई थी। थोड़ी देर बाद वो मुंह बनाकर वापस आई तो ज़रमीन ने आईब्रो उठाकर उसकी तरफ देखा, जैसे कह रही हूँ क्या हुआ है। जाओ तुम जाओ, मेरी तो सर ने बेइज्जती कर दी है और कहा है कि जिसका काम है उसे भेजो।
सानिया मुँह बनाकर उसे फ़ाइल देते हुए बोली, इसकी बात सुनकर ज़मीन को जैन पर गुस्सा आया। वो करती क्या? अब नाचार जाना पड़ा और इसे फ़ाइल लेकर बाहर इसके ऑफ़िस की तरफ़ चली गई। सर आ जाऊँ? जैन ने पूछा और इसकी इजाज़त मिलने पर अंदर बढ़ गई। ये फ़ाइल, ज़रमीन इसके सामने फ़ाइल रखते हुए बोली, जिस पर जैन ने पूरे प्रोफेशनल अंदाज में पकड़ा था और उसे देखने लगा। ज़रमीन जाने के लिए मुड़ गई। मिस ज़रमीन मैंने आपको जाने को कहा। जैन फ़ाइल से सर ऊपर के उसकी तरफ़ देखते हुए आईब्रो उठाकर बोला, सॉरी सर। ज़रमीन बोलते हुए लब भींच गई। ये कुछ फाइल्स हैं, इनको भी कंप्लीट करना है आपने। जैन ने इसके आगे फ़ाइल रखी। ज़रमीन इसकी तादाद देखकर घबरा गई। कब तक? कल तक। जैन का जवाब सुनकर ज़रमीन ने हैरत से उसकी तरफ़ देखा। फिर जैन के चेहरे पर जलाने वाली मुस्कुराहट थी। घटिया इंसान। ज़रमीन फ़ाइल उठाकर दिल में बोली और फिर से जाने लगी। मैंने कहा जाने को तो क्या करूँ, इधर ही बैठी रहूँ? तो ये फ़ाइल हर काम कब करूँगी? ज़रमीन इसकी तरफ़ देखते हुए बेजार और तपा हुआ चेहरा लिए बोली, तमीज़ से मैं ज़रमीन, मैं आपका सर हूँ, ना कि आप मियाँ, आपका मियाँ जिसके साथ आप बदतमीज़ी करें। जैन अपनी हँसी कंट्रोल करते हुए बोला, वरना इसे ज़रमीन का चेहरा देखकर मज़ा आ रहा था। मियाँ अपने को तो मैं मुँह भी ना लगाऊँ। सर आप फिक्र मत करें, वो इस काबिल नहीं है। गुस्से से जो इसके मुँह में आया वो बोल गई। जैन को इसकी बात सुनकर गुस्सा आया था और वो अपनी चेयर से उठा था और उसकी तरफ बढ़ा। क्यों मिस ज़रमीन, कौन सी ऐसी वजह है जो आप इनको मुँह नहीं लगाना चाहती? जैन इसकी तरफ आया। ज़रमीन ने अपने कदम पीछे लिए। देखें दूर रहे मुझसे, मैं काम कर लूँ। ज़रमीन बोलकर वहाँ से जाने लगी। मेरी बात सुनो, तुम आइंदा मुझसे तमीज़ से रहना चाहिए। मैं तुम्हारा शौहर हूँ और बॉस भी। सुना तुमने? बहुत सज़ा काट ली मैंने और बहुत दे दी तुमने मुझे। अब घर जाने की तैयारी करो। सुना तुमने? महानूर के साथ जो हुआ इसमें मेरा कोई कसूर ही नहीं है। वो इसके बाजू को थामे एक एक बात को चुभा कर बोला, मैं गुलाम नहीं हूँ मिस्टर जैन आपकी कि आपकी कोई बात मानूं, इसीलिए मुझ पर हुक्म मत चलाए। वो इसके हाथ को झटक कर इसे घूरते हुए बाहर निकल गई। जैन ने पीछा गहरा सांस लिया और खुद को रिलैक्स करने की कोशिश की। कब होगा ठीक सब? जैन लब भींचे बस चुपचाप सा रह गया। हुरैन आज पूरे साल बाद वापस लौट आई थी। अपनी ज़मीन पर कदम रखते ही उसकी आँखों में आँसू आ गए थे। काश वो सब ना होता तो आज हम साथ होते। वो सब सोचते हुए हुरैन बाहर निकली थी और टैक्सी लेकर इस होटल की तरफ चली गई थी जहां सब साइम ने बुक करवा दिया था। फ्रेश होने के बाद जब रूम में वापस आई तो खुद को आईने में देखा था। खुद के दाग छुपाने के लिए इसने हाई नेक पहन रखी थी और ऊपर सफ़ेद कॉलर की जर्सी और नीचे काले रंग की पैंट थी। ये दाग ने मुझे आपसे दूर कर दिया है शाहजी, अब दोबारा हम कभी नहीं मिलेंगे। वो मुकम्मल तैयार थी क्योंकि इसे दो दिन के अंदर अंदर काम ख़त्म करके वापस जाना था, इसीलिए वो आते ही पहले फ्रेश होकर काम के लिए जा रही थी। ये इसका पहला एक्सपीरियंस था क्योंकि वो कभी भी अकेली नहीं निकली थी। इसे अपना बैग लिया था, इसमें ज़रूरत की हर चीज़ रखी थी और फ़ोन करके साइम और सुलेमान साहब को अपने आने की इतला दे दी थी। सब कुछ खुद करना है और जल्दी से जल्द यहाँ से जाना है, हुरन खुद को बोली थी। अभी वो अपने शूज़ बैग से निकाल रही थी कि बाहर दरवाजे पर नॉक हुआ। हुरन सर उठाकर पूछा, कौन है?
रूम सर्विस मैम, मैंने तो कुछ नहीं मंगाया, फिर क्यों? हुरैन ने बिना सोचे देखे दरवाज़ा खोला तो सामने जो हस्ती खड़ी थी उसे देखकर इसके होश उड़ गए और इसने जल्दी से दरवाज़ा बंद करना चाहा। हुरैन जल्दी से पीछे हटी। कौन है आप? हुरैन ने अनजान बनने की कोशिश की थी और घबराहट भरे लहजे में बोली। वो पूरी तरह से खौफजदा हो चुकी थी। आलम शाह जिसने कंधे पर चादर रखी हुई थी, इसने उसे उतार कर आगे बढ़ा और हुरैन के कंधों पर डालकर इसे मुकम्मल तौर पर उसमें छुपा लिया। हुरैन खौफजदा सी पीछे हटी थी और इस चादर को उतार कर फेंकना चाहा। नैन अगर इसको उतार कर फेंक दिया तो मैं बहुत बुरा पेश आऊँगा। हुरैन इसके लफ्ज़ों से खौफजदा हो चुकी थी, पर इसने अपने हाथ वहीं रोक लिए। मैं नैन नहीं हूँ, वो मनमनाई थी। मैंने तुम्हें कहा था मैं तुम्हारी खुशबू महसूस कर लेता हूँ। आलम अपने पीछे खड़े बॉडीगार्ड्स को जाने का इशारा करते हुए उसे कमर से थामे बोला, छोड़े मुझे, क्या बदतमीजी है ये, मुझे जाना है, मुझे छोड़े। हुरैन नम लहजे में चीखी, तुम्हें लगता है तुम जा सकती हो मुझसे दूर? अभी तो तुम्हें पूरे साल की सज़ा दूंगा, वो भी सूद समेत। वो उसके गीले बालों में चेहरा किए इसकी खुशबू में कहीं गुम सा होने लगा। पीछे हटे मुझसे, नहीं जानती मैं आपको। हुरैन ने रोते हुए से धक्का दिया। कोई बात नहीं, जान जाओगी, आलम ने कहते हुए अपने एक आदमी को इशारा किया था और इसने हुरैन का सारा सामान उठा लिया था और फिर लेकर बाहर निकल गया। चलो मेरे साथ। वो उसका हाथ पकड़कर उसे साथ लेकर जाने लगा। नहीं जाना मुझे आपके साथ, छोड़े मुझे। हुरैन इसके हाथ से अपना हाथ खींच रही थी, पर आलम शाह इसे खींचते हुए अपने साथ ले गया। आप ही बाबा किधर हैं? महानूर जिसको अभी कुछ देर घंटे पहले होश आया था, वो डॉक्टर ने ज़मीन को इतला दी तो वो आई हुई थी और इसे देखते हुए महानूर बोली, क्या मतलब महानूर? ज़मीन उसकी तरफ देखते हुए हैरानगी से बोली, आप ही बाबा किधर है? प्लीज़ इनको बुलाएं, मुझे याद आ रही है उनकी। वो अभी बोल रही थी कि जैन भी आया था, मामू लंदन गए हुए, एक माह तक आ जाएंगे, बहुत ज़रूरी काम है इनको। जैन पीछे से आकर बोला तो ज़रमीन ने उसकी तरफ देखा। जैन भाई आप कैसे हैं? महानूर खुश होते हुए बोली, मैं ठीक हूँ, तुम कैसी हो? महानूर से बोला, मैं ठीक हूँ, पर मुझे कुछ याद नहीं आ रहा कि मेरे साथ क्या हुआ था, कुछ समझ नहीं पा रही। महानूर इसकी तरफ देखते हुए आराम से और उलझन ज़दा लहजे में बोली, कुछ नहीं, ठीक हो जाओगी तुम। जैना भी बोल रहा था कि डॉक्टर अंदर आई, कैसी है अब आप? वैसे चेक करते हुए बोली, मैं ठीक हूँ, पर मुझे कुछ याद नहीं आ रहा। महानूर उलझन ज़दा सी थी। कोई बात नहीं, आहिस्ता आहिस्ता आप ठीक हो जाओगी। आप एक साल से कोमा में थी और अभी आपको वक्त लगेगा। बताएं क्या डेट है आज आपके मुताबिक? डॉक्टर उसे आराम से पूछ रही थी। महानूर ने उसे हैरानगी से देखा। महानूर की बताई डेट पर डेट पर डॉक्टर के साथ ज़रमीन और जैन भी हैरान हुए थे, पर जैन को आगाह कर चुकी थी कि डॉक्टर के अगर उसे होश आया तो हो सकता है कि वो अपनी काफ़ी चीज़ें भूल जाने पर आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी, पर एकदम से इस पर कोई बोझ ना डाला जाए। ओके महानूर, पर आज ये डेट नहीं है। डॉक्टर ने इसे बहुत प्यार से समझाता जिसको वो समझ गई थी, पर अभी भी किसी सोच में गुम थी। इन पर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दे, क्योंकि ये दिमाग पर ज़्यादा असर ना ले, वरना इसकी मेमोरी पर असर पड़ सकता है और दिमाग को नुकसान पहुंचा सकता है। इस चीज़ का ध्यान रखें, सब चीज़ें एकदम से याद करवाने की कोशिश बिल्कुल मत करें। डॉक्टर ने साइड पर जाकर ज़रमीन और जैन को सब बताया था। ज़रमीन को चुप सी लग गई थी। जैन और महानूर पुरानी बातें कर रहे थे कि तभी खामोशी से दमकते चेहरे के साथ श्यान अंदर दाखिल हुआ। आप ही वो ठीक हो गई? वो खुशी से सामने बैठी महानूर को बोला।
महानूर जो जैन से बातें करती कर रही थी, शान को देखकर मुंह बनाते हुए फिर से नजरें फेर गई। महानूर कैसी हो तुम? शान ने पूछा तो महानूर ने उसे घूरा। आप कौन है और मेरा नाम कैसे पता चला? महानूर ने उसे घुरी से नवाजा था। और इतने फ्री क्यों हो रहे आप? महानूर गुस्से से भरे लहजे में बोली तो शान ने हैरत ज़रदा सा उसे देखा और फिर जरमीन और जैन को। ये मेरा दोस्त है महानूर, काम से आया है। जैन बोलते हुए शान को बाहर ले गया, जो चुपचाप इसके साथ भी चला गया। कितना बदतमीज था ना, कैसे नाम ले रहा हूँ, जैसे बड़ी रिश्तेदारी है मेरी उसके साथ। महानूर मुंह बनाकर बोली थी। जरमीन ने अपनी हंसी छुपाई। पता चल जाए कौन सी रिश्तेदारी है तो फिर ना ये सब कहो तुम। जरमीन बोली तो नहीं, बस सोच कर रह गई। दूसरी तरफ शान परेशान सा था। वो क्या था भाई, महानूर ने ऐसा क्यों किया? शान इसकी तरफ देखते हुए परेशान कुन लहजे में बोला, डॉक्टर ने कहा है उसे अपनी लाइफ का बहुत ज़्यादा हिस्सा याद नहीं और शायद आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी, इसलिए तहमिल से रहो। जैन ने बाकी सारी तफसील भी उसे बता दी, जिस पर वो चुप सा रह गया। तो वो क्या मुझे भी भूल गई है? शान पास बैठे बड़े बेंच पर बैठ गया। हाँ, जैन ने उसकी तरफ देखते हुए कहा, जो अफसरदगी लिए बैठा था। ठीक हो जाएगी वो, हम सब कोशिश करेंगे और तुम भी कुछ दिन हो सके तो हमारे घर शिफ्ट हो जाओ। और रही बात ज़रमीन की, तो ज़रमीन को भी अब वहीं शिफ्ट होना पड़ेगा क्योंकि इसमें उसी की बेहतरी है और सबकी। जैन उसके कंधे पर हाथ रखकर बोला, मैं क्या कहूँगा ऐसा कि आपके घर क्यों हूँ? मैं कह दूंगा तुम काम के सिलसिले में हमारे घर रह रहे हो, तुम्हारा घर अभी बन रहा है, इसीलिए कोई भी बहाना बना दूंगा। जैन ने उसे बताया था ताकि वो रिलैक्स रह सके, क्योंकि वो उसके चेहरे पर परेशानी पड़ सकता था। जी बेहतर, शान बोलकर सर हिला गया। कौन है आप और क्यों लेकर आए आप मुझे यहाँ? आलम शाह हुरैन को अपने फार्म हाउस में लेकर आया था। हुरैन अंदर आते ही गुस्से से चीखी थी। आलम मुस्कुराहट के साथ बस इसकी तरफ देख रहा था। आलम ने आगे बढ़ा और इसे खुद में भींच लिया। तुम्हें पता है मैं कितना तड़पा हूँ तुम्हारे लिए। वो इसे गले से लगाकर खुद में ऐसे भींचे खड़ा था जैसे उसे छोड़ दिया तो वो इसे फिर से छूट कर चली जाएगी। छोड़े मुझे, आप हैं कौन? मैं नहीं जानती आपको, जाने दे मुझे, दूर रहे मुझसे। हुरैन ने इसके सीने पर हाथ रखकर इसे दूर से धकेलने की कोशिश की। हुरैन बहुत सजा दे ली, अब बस, अब और नहीं, प्लीज़ मुझे सुकून चाहिए और मुझे तुम्हारी ज़ात से मिलेगा। इसे चेहरे से थाम कर नम भरे लहजे में बोला, दूर रहे, मैं नहीं जानती आपको, आप कौन है? सुना आपने? हुरैन ने उसे धक्का दिया था और उसे खुद से दूर किया। आलम जिसकी गिरफ्त ढीली थी वो लड़खड़ाते हुए दो कदम पीछे हटा था। नहीं जानती मुझे, नहीं जानती। आलम का इसे खुद से दूर धकेलना गुस्सा दिला गया था। वो इसे बालों से दबोचते सर्द और खुश्क से लहजे में इसके चेहरे को खुद के चेहरे के करीब करते हुए फनकारा, नहीं मैं नहीं जानती आप कौन है। हुरैन ने खौफ से आंखों को बंद कर लिया था। इस आलम की सांसों की तपिश अपने चेहरे पर पड़ती हुई महसूस हो रही थी, फिर भी वो खुद को मजबूत करे रखी थी। तुम नैन नहीं हो। इस दफ़ा आलम ने इसे छोड़ दिया था और पीछे होते हुए आहिस्ता आवाज़ में बोला, नहीं हूँ मैं नैन। नम आंखों से ना मैं सर हिलाते हुए पीछे हटी थी। ओके ठीक है, आलम बोला था और अपनी अलमारी की तरफ बढ़कर इसमें से गन लेकर आया था। गन को दिखाकर हुरैन की सांस खुश्क हो गई थी। तुम मेरी नैनी हो नहीं हो ना, इस दुनिया में नहीं है तो फिर मेरा भी इस दुनिया में रहने का कोई जवाज़ ही नहीं। आलम ने बोलते हुए गन अपनी कनपट्टी पर रखी थी। हुरैन ने खौफ से नाम में सर हिलाया। मेरी नैन नहीं है ना तो इसका शाह इस दुनिया में रहकर क्या करेगा। आलम ने बोलते हुए गन को लोड किया और ट्रिगर पर उंगली रखी थी। हुरैन की आंखें खौफ से फट गई और इसका चेहरा बिल्कुल सफ़ेद पड़ गया था। अभी आलम शाह ट्रिगर पर उंगली रख कर चलाता हुरैन चीखी थी। शाह जी नहीं, नहीं करे प्लीज़। हुरैन ने रोते हुए लर्जते लहजे में इसकी तरफ बढ़कर इसके हाथ से गन लेने की कोशिश करी। फिर से कहो। आलम गन को इसी तरह रखे हुरैन की आंखों में देखते हुए बोला, जिसकी आंखों में खौफ था। नहीं करें। हुरैन लब भींचे गन को पी, पीछे करना चाहा। नहीं शाह जी कहो मुझे। आलम चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए बोला। शाह शाहजी मत करिए प्लीज़। हुरैन बोली तो आलम शाह इसे खुद के नज़दीक करते हुए मुस्कुरा उठा। मुझे पता था तुम मेरी नैन हो, मैं तुम्हारे सारे डॉक्यूमेंट्स से भी साबित कर सकता था, पर मैं तुम्हारे मुंह से सुनना चाहता था। आलम इसके माथे से माथा टिकाए प्यार भरे लहजे में बोला। दूसरी तरफ हुरैन इसकी गिरफ्त में कसमसाते हुए सिसकी थी। मुझे आपके साथ नहीं रहना शाह जी, मुझे जाने दें, मैं अपना काम करके वापस जाना चाहती हूँ। हुरैन इसे पीछे होते हुए रुख मोड़ गई। आंसू बह रहे थे पर इसने फिर भी इनको साफ करते हुए मजबूत लहजे में कहा, क्यों जाने दूँ तुम्हें, तुम बीवी हो मेरी। अब बस तैयारी पकड़ो, परसों ये बड़ा सा रिसेप्शन होगा और सारी दुनिया जान जाएगी तुम जिंदा हो। आलम इसका रुख अपनी तरफ करते हुए बोला, नहीं मुझे नहीं रहना आपके साथ, आप दूसरी शादी करके है कर ले, इजाज़त है मेरी तरफ से, पर अब मैं आपके साथ नहीं रहना चाहती, तलाक। हुरैन अभी बोलती है। आलम जो इसकी तरफ देख रहा था गुस्से से इसके जबड़ा दबोच चुका था। हुरैन दर्द से करा उठी। शाहजी इसने बोलना चाहा, आइंदा तलाक का लफ्ज़ निकलेगा तुम्हारे मुंह से तो बताओ मुझे, निकलेगा? आलम शाह की गिरफ्त इतनी सख्त थी कि हुरैन को लग रहा था जैसे इसका जबड़ा टूट जाएगा। आंखों में बेशुमार पानी भरे बमुश्किल ना में सर हिलाए। आगे ही बहुत बुरा कर चुका हूँ तुम्हारा भाई, तुम्हें मुझसे दूर करके। अब इस भूल में मत रहना कि मैं तुम्हें खुद से दूर करूंगा। एक दिन है तुम्हारे पास, खुद को तैयार रखो मेरे पास मुकम्मल तौर पर आने के लिए, वरना इस दफ़ा पहले तुम्हारी जान लूंगा और फिर खुद मर जाऊंगा। मुझे छोड़कर जाने की कोशिश की ना तुमने हुरैन, तो इस दफ़ा हर चीज़ मिटा दूंगा, अपना वजूद भी। आलम शाह की आंखों में लाली उतर आई थी। गुस्से से इस तरह बोला कि हुरैन का पूरा वजूद इसके खौफ से कांप गया। बोलो, जवाब दो मुझे, तैयारी कर लोगी ना खुद को या ख़त्म कर लूँ मैं खुद को भी? आलम शाह का अंदाज इस दफ़ा भी सर था। जी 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 शाह जी। हुरैन ने रोते हुए बस इतना ही बोल पाई। गुड। आलम इतना बोलकर बाहर की तरफ जाने लगा। और हाँ, आइंदा मुझे तुम इस तरह के कपड़ों में नजर ना आना। आलम इसके कपड़ों की तरफ इशारा करते हुए बोला। हुरैन ने सर हिलाया था और बेड पर गिर से गई। बहुत बुरे हैं आप शाह जी, बहुत बुरे। मुझे मालूम है जैसे आप आज मुझे अपना रहे हैं वैसे ही मुझे छोड़ भी देंगे। जब आप मेरे जिस्म पर दाग देखेंगे आप मुझे छोड़ देंगे, आपको मुझसे कराहियत महसूस होगी। वो लब भींचे हुए सिसक उठी थी। आलम इसे छोड़कर सीधा बाहर आया था। सिगरेट को मुंह से लगाए कश लेते हुए परेशान सा इधर उधर चक्कर लगा रहा था।
बहुत बुरा करता हूँ तुम्हारे साथ नैन, पर क्या करूँ? अगर ये सख्ती ना की तो तुम मेरी बात कभी नहीं मानोगी और अब आलम शाह तुम्हें खोने की हिम्मत खुद में नहीं रखता। अब जो भी है तुम्हें मेरा होना ही होना है। गहरा कश लेते हुए धुआं हवा में छोड़ा था। सब दुख और तकलीफें समेट लूंगा मैं तुम्हारी। आलम हुरैन को सोचते हुए खुद से ही बोला। महानूर की जिद करने पर डॉक्टर इसकी इजाज़त से अब इसे घर लेकर आया था और अब जरमीन भी जैन के साथ उसी घर में आई थी क्योंकि महानूर की मेमोरी में वो बातें निकल चुकी थी, इसीलिए जरमीन मजबूरी में ही जैन के साथ आ गई थी और शान भी इनके साथ आया था। जैन का दोस्त बनकर इनके घर में रह रहा था। ये सड़ा हुआ हमारे घर में क्यों है भाई? महानूर जैन के कान में बोली थी क्योंकि सब टीवी लाउंज में बैठे चाय पी रहे थे। दोस्त है मेरा, इसीलिए इसको ज़रूरत थी जगह की, तो कुछ दिन यही रहेगा ये, पर फिक्र मत करो, बहुत अच्छा है ये। जैन सामने शान को एक आंख दबा कर बोला था, जिस पर शान ने उसे खा जाने वाली नज़रों से देखा। काफ़ी खड़ूस नहीं है ये बंदा, देख कैसे रहा है आपको जैसे हम इसके खिलाफ बातें कर रहे हैं। महानूर बोली तो जैन ने उसकी तरफ देखा, तो बच्चे हम इसके खिलाफ ही बातें कर रहे हैं, कभी तुम इसको सड़ा हुआ, कभी खड़ूस और कभी मनहूस बोल रही हो। जैन उसे देखते हुए बोला, मनहूस कब बोला? महानूर ने मुंह बनाया। जरमीन और शान तक इसकी खुसर पुसर सुन रहे थे। अपनी आप ही को देखो, हाँ कैसा मुंह बना रखा है। जैन जरमीन की तरफ इशारा करते हुए बोला, इतना प्यार तो है, क्या हो गया है? महानूर मुस्कुरा कर बोली, तुम्हें एक बात तो बताई नहीं, जब तुम कोमा में थी तो मामू ने हमारा निकाह करके रुखसती कर दी थी और रिसेप्शन तुम्हारे होश में आने के बाद रखना था। जैन ने बड़ी चालाकी से अपना काम किया। क्या क्या? महानूर डरामाई अंदाज में बोली कि जरमीन और शान एकदम इसके अंदाज पर उछले थे। क्या हो गया है महानूर? आप ही आपकी रुखसती भी हो गई मेरी बेहोशी में और मैं वहाँ कोमा में रही। अल्लाह! महानूर मुंह में बनाकर बोली, कोई मेरा भांजा तो नहीं आ गया? महानूर बोली तो जरमीन ने जैन को घूर कर देखा जो दांत छुपाने की कोशिश में था। नहीं आया तुम्हारा भांजा, जरमीन दांत पीसते हुए बोली। फिर ठीक है, पर मैं खुश हूँ अब, बस बाबा आए फिर बड़ा सा रिसेप्शन रखेंगे। महानूर खुश होते हुए बोली, जिस पर जरमीन और जैन ने उसकी तरफ देखा था। शान भी उसी की तरफ देख रहा था। आप भी शादी कर लेना इनके रिसेप्शन वाले दिन। शान ने माहौल को हल्का फुल्का करना चाहा, अपना मशवरा अपने पास रखे। महानूर मुंह बनाकर बोलते हुए जरमीन की तरफ आई। हाय आपी, मैं बहुत खुश हूँ आपके लिए। महानूर ने उसे गले लगाया था। जरमीन उसके गले लगी, पर इसने जैन को घुरा था जिसने बड़ी चालाकी से अपना काम कर लिया था ताकि जरमीन इसके कमरे में रह सके। कमरे में तो मैं तुम्हारे फिर भी नहीं रहने वाली मिस्टर जैन, जरमीन उसे देखते हुए दिल में खुद से बोली। जैन के चेहरे पर मुस्कुराहट थी और अब महानूर जरमीन से बातें कर रही थी और शान जैन के पास चला गया। बहुत तेज़ है भाई आप, इधर मेरी छुट्टी करवा कर खुद अपनी को अपने पास रखने का इंतज़ाम कर लिया। वाह क्या कहने आपके, गरीब की हाल लगेगी आपको। शान के बोलने पर जैन का कहकहा बेसाख्ता निकला। रात के पहर हुआ तो सभी अपने अपने कमरों की तरफ बढ़ गए थे। जरमीन महानूर के साथ उस कमरे में सोने लगी। आप ही यहाँ कहाँ, चलो जाओ अपने मियाँ के पास, चलो चलो शाबाश। महानूर उसे बेड से उठाते हुए बोली, महानूर तुम्हारी तबीयत बिल्कुल ठीक नहीं है, इस तरह मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जा सकती। जरमीन ने बोली तो महानूर ने नाम में सर हिलाया, मैं कोई बीमार नहीं हूँ, जाओ जाओ। महानूर बोलते हुए उसे जैन के कमरे में छोड़ने चली गई। पकड़े अपनी बीवी को, मैंने सुना है अकेले ही इनको रखे अपने पास। महानूर बोलते हुए जरमीन का हाथ पकड़कर उसके हाथ में दे आई और खुद अपने कमरे की तरफ बढ़ गई।
ज़रमीन अभी अपना हाथ खींचती, जैन ने इसे कोई भी मौका दिए बिना इसका हाथ पकड़कर इसे अंदर कमरे में खींच लिया और दरवाज़ा बंद कर दिया। ये क्या बदतमीजी है जैन, छोड़े मुझे। ज़रमीन ने उसके हाथ में से अपना हाथ निकालने की कोशिश की। कोई बदतमीजी नहीं है, बस ये बताया है कि अब तुम यही रहोगी। जैन ने आराम से उसका हाथ छोड़ दिया था और खुद पीछे हट गया था। मुझे नहीं रहना यहाँ, मैं दूसरे रूम में सो जाऊंगी। ज़रमीन वहाँ से जाने लगी थी। ज़रमीन वापस आकर आराम से यहाँ सो जाओ, वरना मैं बहुत बुरा करूँगा। ठीक है, मैं गलत था, बहुत बुरा हूँ, पर महानूर के साथ जो हुआ इसमें मेरा कोई कसूर ही नहीं था और इस चीज़ की सज़ा तुम मुझे दो मत। रही मामू या तुम्हारे साथ वो सब करने की, तो इसके लिए मैं दिल से शर्मिंदा हूँ। जैन तहमिल से बोल रहा था। वो नहीं चाहता था कि वो ज़रमीन को खुद से बदजन कर ले। मैं तुमसे जिस तरह से कहूँगी माफ़ी मांग लूँगा, पर अब प्लीज़ दूर मत जाना छोड़ दो मुझसे, मैं बहुत ज़्यादा तक थक चुका हूँ इस सब से, प्लीज़ ज़रमीन। जैन ने कांच से उसकी तरफ देखते हुए बोला। जैन इसकी तरफ बढ़ा, मैं सो जाऊँगी। ज़रमीन ने हाथ के इशारे से उसे खुद के करीब आने से रोका था और चुपचाप जाकर बेड पर लेट गई। जैन काफ़ी देर उसे देखता रहा और फिर उठकर लाइट ऑफ कर दी थी और खुद कमरे से बाहर निकल गया। ज़रमीन ने इसका जाना महसूस किया था और कई बेआंसू आंखों से बहकर तकिए में जब सो गए थे। माफ़ी इतनी आसानी से कैसे दे दूँ? मेरी मोहब्बत कोई मजाक थी जो बदले की नज़र कर दी? मेरी मोहब्बत आपने जैन महानूर आंसू, यह महानूर लिखा है, ज़रमीन होना चाहिए था। उफ़ो। ज़रमीन आंसू साफ करते हुए आंखों को बंद करके सोने की कोशिश करने लगी। महानूर ने लाइट ऑफ की और खुद बिस्तर में घुसकर आंखों को बंद करके सोने की कोशिश की थी। पूरे कमरे में अंधेरा था। कौन है? महानूर को खुद की कमर पर किसी का रेंगता हुआ हाथ महसूस हुआ तो महानूर खौफ से बोली थी, मैं भूत हूँ और तुम पर आशिक हो चुका हूँ। शान इसके कान में सरगोशी नुमा बोला था। महानूर खौफ से आंखों को और फिर जोर से बंद किए कलमा पढ़ने लगी। शान के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखर गई थी। अंधेरे में वो इसको देख तो नहीं रहा पा रहा था, इसकी हर बड़बड़ाहट और इसकी लर्जिश को महसूस कर रहा था, पर इतने दिन बाद वो इसे होश में मिली तो वो कैसे खुद को इससे दूर रह सकता था। इसे महानूर का रुख खुद की तरफ किया और नरमी से इसके होठों को छुआ। तुम सबको बेवकूफ़ बना सकती हो, मुझे नहीं। मैं तुम्हारी आंखों को पढ़ने का हुनर जानता हूँ। इसके छूने से महानूर खुद में समेटते हुए इससे और भी पीछे होने लगी। सोचना भी मत, बहुत नाटक कर लिया, अब दूर हो गई तो सब कुछ सच बता दूंगा मैं। शान सख्त लहजे में बोला। छोड़े मुझे मिस्टर शान। महानूर गुस्से से और इससे दूर होने की कोशिश में थी, जो मुकम्मल तौर पर इसे अपने हसार में लिए हुए था। क्यों दूर क्यों होना है मुझसे? किस चीज़ की नाराज़गी है बताओ? इतनी सज़ा काफ़ी नहीं थी मेरे लिए कि तुमसे साल भर दूर था और अब ये याददाश्त जाने का नाटक क्यों कर रही हो? शान ने हाथ बढ़ाकर लैंप जला दिया, जिससे कमरे में हल्की हल्की रोशनी फैल गई थी। आप ही के लिए किया सब, आप ही और जैन भाई के लिए। दोनों बहुत दूर हैं खुद से। मैं महसूस किया है दोनों को बहुत मोहब्बत है, पर दोनों ही एक दूसरे से दूर भाग रहे हैं। मैंने रात के सन्नाटे में जैन भाई की सिसकियाँ सुनी हैं, इनके बहते आंसू मुझे महसूस होते हैं। महानूर शान की टी शर्ट के गिले पर उंगली फेरते हुए बोली, मेरा रोना भी याद है कि भूल गई? शान की बात सुनकर इसने घूरा, मुझे याद है तुमने एक लड़की भी देख रखी है जिसके साथ तुम शादी करने वाले हो। महानूर उसे घूरते हुए बोली, अब मेरी बीवी आ गई है, अब नहीं। वह इसकी तरफ देखते हुए इसके होंठ पर उंगली फेरते हुए बोला, हाथ मत लगाना।
महानूर ने उसे घूरा, हमारा बच्चा मर गया ना शान? महानूर उसकी तरफ देखा तो उसकी आंखों में आंसू भर आए। काश उस दिन मैं भाई की बात मान लेती तो आज ये सब ना होता और हमारा बच्चा जिंदा होता हमारे हाथों में। महानूर बोलते हुए रोना शुरू कर दिया था। शान को खुद इसकी चीज़ तकलीफ थी, इसकी पहली पहली औलाद और फिर ये सब महानूर के साथ होने से शान खुद बहुत टूट चुका था। शान इसे खुद में भीग चुका था। आज जितना रोना है रो लो, फिर इसके बाद खुशियाँ हमारी मुंतज़िर होगी। वो इसके बालों को सहलाते हुए बोला, थोड़ी दिन फिर तुम घर जाओगी मेरे साथ। शान बोला तो महानूर ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा। मैं नहीं जाना चाहती वहाँ। महानूर ने उसके सीने पर सर रख कर आंखों को मूंद कर कहा, क्यों मेरी जान, वहाँ जाना तो पड़ेगा। और तुम्हें एक और बात बतानी थी कि शान बोला तो महानूर ने आंखों को खोल कर इसकी तरफ देखा। क्या हुरैन जिंदा है? शान ने बताया तो महानूर ने खुश होते हुए उसकी तरफ देखा। सच में? क्या मतलब, कैसे और हुआ सब? आराम से आराम से, थोड़ा ठीक तो हो जाओ, सब बता दूंगा। अभी सिर्फ मैं और तुम, बाकी दुनिया बाद में। वो मुस्कुराहट के साथ इसकी नाक दबा कर बोला, मुझे आज भी वो दिन याद है जब मैं हॉस्पिटल पहुंचा था और डॉक्टर ने बताया था कि तुम कोमा में हो, और तब मुझे लगा मेरी ज़िंदगी वहीं ख़त्म हो गई, मेरी सांस नहीं रुकती थी, बाकी सब तो जैसे थम ख़त्म हो चुका था मेरे लिए। शान बोला तो इसके लहजे में कर्ब और तकलीफ़ थी। तुम्हें पता है महानूर, मैंने अल्लाह से रो रो कर तुम्हें मांगा है दोबारा। वो महानूर के माथे पर लब रख कर मुस्कुराए। मैं सब सुनती थी पर पता नहीं ऐसा लगता था जैसे सब ख्याल हो। जब एक्सीडेंट हुआ सबसे पहले ख्याल मुझे तुम्हारा आया था और मुझे लगा अगर मैं मर गई तो शान तो दूसरी शादी कर लेगा। और फिर शान जो उसकी बात गौर से सुन रहा था अभी मरने वाली बात पर गुस्सा करता, इसकी अगली बात सुनकर इसे हंसी आई। और फिर क्या, फिर मैं रूह बनकर आती और तुम्हें और तुम्हारी बीवी को जिंदा जला देती। महानूर हाथों को इसके गले की तरफ इशारा करते हुए मुंह चढ़ाकर बोली, मेरी जान, मैं तो तुम्हें कभी भी अकेला नहीं छोड़ सकता। मैं मैं चुड़ैल बीवी भी अपने पास रख लेता। वह हंसते हुए बोला, शट अप। महानूर ने उसे मुक्का मारा। अब दफा हो जाओ, मुझे सोना है। महानूर उसे परे करते हुए सोने की कोशिश करने लगी। कहा, आज तो कोई छूट नहीं, सोचना भी मत। वह खुद की तरफ खींच कर इसकी आंखों में देखते हुए बोला, मैं बहुत रोया हूँ तुम्हारे लिए महानूर, बस मिस किया मैंने तुम्हें। शान बोलते हुए इसकी गर्दन में मुंह छुपा गया। महानूर को इसके हिलते हुए होठ अपनी गर्दन पर महसूस हो रहे थे। कुछ रंजिशों और परेशानियों और कुछ आजमाइशों के बाद आज शान को इसका हासिल मिल गया था। महानूर ने भी गुजरा हुआ हर पल भूल कर इसे पूरी तरह से अपना आप सौंप दिया। दोनों की ज़िंदगी खुशियों से भर गई थी। ज़रमीन की सुबह जब आँख खुली तो ज़रमीन का सर ज़ैन के सीने पर था और इसके गिर्द हसार बन रखा था। ज़रमीन ने सर उठाकर उसे देखा और कितनी ही देर उसको देखती रही और फिर हाथ बढ़ाकर इसके चेहरे को छुआ था और नम आंखों से हाथ पीछे करते हुए इससे दूर होना चाहा। ज़ैन ने इसके दूर होने पर इसके गिर्द हिसार और भी मजबूत कर लिया। ज़रमीन ने उसके चेहरे की तरफ देखा जहाँ मुस्कुराहट गहरी हुई थी। ज़रमीन इसकी मुस्कुराहट देखकर घबराई और इसके सीने पर हाथ रखकर इसे दूर करना चाहा, पर ज़ैन ने उसे अपने और नज़दीक करते हुए ऊपर गिरा गया।
मुझे ऑफिस के लिए देर हो रही है, मुझे जाना है। ज़रमीन ने जब इसे खुद से दूर ना कर पाई तो घबराहट भरे लहजे में बोली, मेरा अपना ऑफिस है, संभाल लूँगा मैं। जैन इसकी तरफ देखते हुए बोला, जो नज़रों को झुकाए कंफ्यूज सी थी। प्लीज़ छोड़े मुझे जैन। ज़रमीन फिर से मन बनाई। रात को तो खुद साथ साथ आकर चिमट रही थी, मैंने कहा सुबह उठाकर इल्ज़ाम ही ना लगा दे कहीं। जैन अभी बोल ही रहा था, ज़रमीन ने गुस्से से उसकी तरफ देखा। मुझे इल्ज़ाम लगाने की आदत नहीं है, सुना आपने, छोड़े मुझे। वो अपने गिर्द हसार तोड़ते हुए गुस्से से चीखी थी। जैन ने उसे छोड़ दिया था और ज़रमीन उठी थी और जल्दी से रूम से निकल गई। उफ, मसाफत बड़ी लंबी है यार जैन तेरी तो। जैन मुंह बनाकर बोलते हुए उठा था और वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। ये कपड़े क्यों नहीं पहन रही तुम? आलम शाह कमरे में आया था और हुरैन की तरफ देखा, बोला जो मुंह बनाकर बेड पर बैठी हुई थी, क्योंकि मुझे नहीं पसंद इसलिए। वो कंधे उचका गई। क्यों नहीं पसंद तुम्हें ये? इतने खूबसूरत तो है ये। आलम ने कपड़ों की तरफ इशारा किया जो हल्के पर्पल रंग की शॉर्ट फ्रॉक और साथ प्लाजो था। मुझे नहीं पहनने, बस नहीं तो नहीं। हुरैन चीखी थी। मैं खुद पहना दूँ। आलम शाह आईब्रो उठाकर उसकी तरफ देखते हुए आगे बढ़ा। प्लीज़ शाह जी, मुझे नहीं जाना आपके साथ कहीं। फिर हुरैन ने ना में सर हिलाते हुए जल्दी से उठकर भागने वाली थी। कहाँ जा रही हो? ये पाँच मिनट में ये पहन कर आओ, वरना मैं खुद ये काम करूँगा और तुम्हें मेरा वो अमल बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। आलम ने इसे घूर कर कहा, जिस पर हुरैन गुस्से से मुंह बनाते हुए ड्रेस लिया और ड्रेसिंग की तरफ बढ़ गई। हुरैन ने जब अपनी हाई नेक उतारी तो अपने शानों को देखते हुए इन पर हाथ फेरा था। चेहरे पर अजीब सा तासिर था। खुद को रोने से बाज रखते हुए इसने अपने बैग से एक ब्लैक रंग का नेक शेप निकाल कर गले में पहन लिया था ताकि इसकी गर्दन नजर ना आए, और फिर जल्दी से ड्रेस पहनकर जब बाहर निकली तो आलम शाह कमरे में नहीं था। ड्रेसिंग टेबल से ब्रश लेकर बालों को कंघी किया। वो सादगी में भी हसीन लग रही थी। बेड के पास पड़ी अपनी हील वाला जूता पहन लिया जिसको बमुश्किल ही वो कैरी कर पा रही थी। इससे चलना मुश्किल हो रहा था। आराम आराम से चलते हुए जब सीढ़ियों से नीचे उतरी तो सामने ही आलम शाह अपनी शान से चलते हुए अंदर आ रहा था। इस वक्त वो फ़ोन में मसरूफ़ था, इसका ध्यान हुरैन की तरफ नहीं था। शाह जी, आपके आगे मैं कुछ भी नहीं, और अब तो मेरे जिस्म पर इतने बदनुमा दाग है जो देख कर ही आपको कराहियत महसूस होगी। हुरैन सामने आते हुए आलम शाह को देखकर बोली, और ये जो एक बेहतरीन पर्सनैलिटी रखता था और अभी भी कोई शहजादा ही लग रहा था। बात करने के बाद हुरैन के पास आया जिसके चेहरे पर नमी थी। बहुत खूबसूरत लग रही हो नैन। वो हुरैन की तरफ देखते हुए एक ट्रांस की कैफियत में बोला। इसके चेहरे पर चमकते हुए आंसू जो किसी मोती की तरह लग रहे थे, जिसको आलम शाह ने हाथ बढ़ाकर साफ करते हुए इसके माथे पर अपने लब रखे। चले हमें हवेली जाना है, आलम शाह ने कहा तो हुरैन ने ना में सर हिलाया। प्लीज़ शाह, मुझे नहीं जाना कहीं भी, प्लीज़, हवेली तो बिल्कुल भी नहीं। हुरैन नम लहजे में बोली। हम बस थोड़ी देर जाएंगे, फिर मिलकर वापस आ जाएंगे और फिर डिनर हम दोनों का बस। हुरैन की तरफ देखते हुए बोला, जिससे उसके इस तरह कहने से लब भींच गई और इसके साथ चलने लगी।
Alam Shah ने उसकी कमर पर हाथ रखकर इसे अपने हिसार में लिया क्योंकि इसे हील की वजह से चलने में परेशानी हो रही थी। इसे आराम से गाड़ी में बिठाकर अपने साथ ले गया और फिर हवेली के लेकर गया। वहाँ सब इससे मिलकर खुश हुए थे और आलम इनको रिसेप्शन का भी बताया था। फिर दोनों ने डिनर किया और रात को वापस फार्म हाउस आ गए थे। हुरैन गाड़ी में बैठी बैठी सो गई थी। आलम ने इसे बाहों में भरा था और इसे ऊपर रूम की तरफ ले गया। बेड पर रखा और उसके गले के गिर्द दुपट्टे को पीछे किया था। ये क्या लगा रखा है नैन ने? आलम ने इसके गले में पहना निक को देखा और फिर आराम से इसे छूते हुए उतारने की कोशिश की। जब इसको उतार रहा था हुरैन नींद में एक दफ़ा कसमसाई। फिर भी आलम ने इसके कंफर्ट के लिए उतारा तो जो कुछ उसने देखा इससे आलम वहीं शल सा रह गया। हुरैन की गर्दन का एक पूरा हिस्सा जला हुआ था, शानों से भरा हुआ था और बहुत बदनुमा थे। तो क्या ये वजह है? आलम ने एक नज़र उसे देखा और इसकी गर्दन पर हाथ फेरते हुए वापस इस निक को इसके गले में डाला और इसके ऊपर कंफर्टर ठीक करते हुए वहाँ से उठकर बाहर चला गया। मेरी नैन के साथ इतना बुरा किया इसने? आलम की आंखों के सामने जब जब वो निशान आते आलम जब से मुट्ठियों को भींच लेता। आलम ने अपना फ़ोन निकाला और साइम को कॉल की। क्या हुआ था नैन के साथ, सब सच बताओ। आलम इसके फ़ोन उठाते ही बोला, हुरैन नहीं है। साइम अभी बोलता आलम गुस्से से कर रहा है। नैन मेरे पास है साइम, मुझे सच जानना है, उसके साथ क्या हुआ था बताओ मुझे। आलम का लहजा सख्त था। हुरैन तुम्हारे पास क्या कर रही है? साइम फिर गुस्से से बोला, वो बीवी है मेरी, इसीलिए मुझे बताओ क्या हुआ था उसके साथ। इसकी गर्दन पर निशान। आलम बोलते हुए रुका, वो ठीक तो है, मुझे सच बताओ क्या हुआ। आलम साइम की बात काटते हुए बोला, जब तुमने मुझे मैसेज किया था उससे पहले मुझे हुरैन का पता चल चुका था और जब मैं वहाँ पहुँचा तो देखा हुरैन का आधे से ज़्यादा हिस्सा जल चुका था और इसके चेहरे को छूकर और इसकी ज़िंदगी को खतरा था। मैंने उसे हॉस्पिटल शिफ्ट किया और फिर डॉक्टर की हिदायत लेते हुए अपने एक दोस्त से बात करने के बाद उसी दिन हुरैन को इमरजेंसी में मेडिकल के इश्यू पर ले गया। हुरैन के पास वीज़ा पहले से ही था, इसीलिए ये सब मैं वक्त पर कर सका। तुमसे छुपाने के लिए मैंने एक लाश ली थी और इसकी शक्ल किसी को नहीं दिखाई और इसको दफन कर दिया। मम्मा बाबा को भी इस बारे में नहीं बताया था। मैं बस किसी को भी तरह बत, बिना बताकर वहाँ से चला आया। अनाबिया को लेकर इसी दिन चला गया। वहाँ जाकर हुरैन का इलाज करवाया। इसकी बहुत सी सर्जरी भी हुई थी, पर फिर भी ये गर्दन की सर्जरी खतरनाक थी, इसलिए ये मम्मा ने नहीं करवाने दी। मम्मा ने हमसे इसे कहा था कि वो जाए तुम्हारे पास, पर वो खौफ ज़दा थी, अगर तुमने वो सब निशान देखने के बाद उसे धुतकार दिया तो वो जीते जी मर जाएगी। सैम सब बोला तो आलम जो इसकी बात गौर से सुन रहा था चुप कर गया। प्लीज़ इसे अब कोई तकलीफ़ मत देना, वो आगे ही बहुत तकलीफ़ बर्दाश्त कर चुकी है। इस आग में इसके जिस्म का आधे से ज़्यादा हिस्सा जल चुका है। यहाँ के बेहतरीन इलाज की वजह से वो अब ज़िंदा है, वरना शायद वो। साइम अभी बोलता आलम बोला, आगे कुछ मत कहना साइम, वरना बहुत बुरा होगा। आलम बोला तो इसके अंदर सर था और वो बोलते हुए इसने फ़ोन बंद कर दिया। इतनी तकलीफ़ दी है उस इंसान ने तुम्हें, अब मैं उसे बहुत बुरा हाल करूँगा, हर तकलीफ़ पर दर्द दूर कर दूँगा मैं तुम्हारा मेरी जान। आलम बोलते हुए ऊपर बढ़ गया जहाँ हुरैन सो रही थी।
आलम शाह कमरे में आया था और इसके पास बैठ गया। नैन, कपड़े चेंज कर लो और सुकून से सो जाओ। इसके बालों में हाथ फेरते हुए प्यार भरे लहजे में बोला, शाह जी, मेरा बिल्कुल भी दिल नहीं करा, बहुत थक गई हूँ मैं। वो नींद भरे लहजे में बोली, तो फिर मैं चेंज कर दूँ खुद? आलम शाह शरारत से बोला, शाह जी प्लीज़। हुरैन ने जल्दी से आंखों को खोल कर इसकी तरफ देखते हुए पीछे होना चाहा। कंफर्टेबल फील करोगी इसीलिए कहा था, और ऐसा वैसा कुछ नहीं है। आलम शाह मुस्कुराया, कर लेती हूँ आपका शुक्रिया। हुरैन बोलते हुए जल्दी से ड्रेसिंग रूम की तरफ बढ़ गई और जब थोड़ी देर बाद वापस आई तो नीचे गले को छुपाने के लिए हाई नेक थी और ऊपर ढीली सी शर्ट और ट्राउज़र। यह हाई नेक क्यों पहन रखी है तुमने? आलम इसकी तरफ गहरी नज़रों से देखते हुए बोला, जिस पर हुरैन घबरा गई। बस वैसे ही सर्दी लगती है मुझे। हुरैन बोलते ही जल्दी से कंबल में घुस गई, जैसे आलम शाह के सवालों से बचना चाहती हूँ। क्या बात है नैन, परेशान हूँ? आलम ने उसे ऐसे ही देखा तो बोला था, शाह जी कल रिसेप्शन ना रखें। वो सर बाहर निकाल कर बोली, क्यों ना रखो, कोई खास वजह? आलम शाह इसकी तरफ ही देख रहा था, जिसकी नज़रों की इल्तिजा वो पढ़ रहा था। पहले होता तो शायद वो इसकी बात ना समझ पाता, पर अब वो सब समझ रहा था इसकी बात, इसीलिए इससे सवाल किया। हुरैन कुछ नहीं बोली और दोबारा चेहरा मुकम्मल कंबल में कर गई। शाह जी लाइट बंद कर दे, मुझे सोना है। हुरैन गुस्से से बोली थी। आलम शाह ने लाइट बंद कर दिया और खुद भी इसके साथ लेट गया। नैन, आलम ने उसे पुकारा। जी शाह जी। हुरैन ने वैसे ही अंधेरे कमरे में इसे जवाब दिया, सो जाओ, कुछ नहीं। आलम इसे खुद के करीब किए उसका सर अपने सीने पर रखे हुए बोला, जिस पर हुरैन उलझन ज़दा सी आंखों को बंद कर गई। जैन जब ऑफिस आने लगा तो जरमीन के पास आया, तो मेरे साथ घर जाओगी? जैन इसके पास आते हुए बोला, सर मैं बिजी हूँ इस वक्त, अभी नहीं जाना मैंने घर। जरमीन दांत पीसते हुए इसकी तरफ देखकर बोली, फाइलें तो कंप्लीट कर ली है, अब बाकी क्या रह गया है? जैन इसकी तरफ ही देख रहा था जो मुंह बना कर बैठी थी। मेरी मर्जी, मैं खुद जा सकती हूँ, आपकी कोई ज़रूरत ही नहीं मुझ पर एहसान करने की। जरमीन बोलकर अपना काम करने लगी। जैन ने उसे घूर कर देखा और खुद बाहर निकल गया। यार ये तो तेरा दीवाना हो गया है, डोरे मैंने डालने थे, डाल तुमने लिए। सानिया बोली तो जरमीन ने उसे खा जाने वाली नज़रों से देखा। अच्छा सॉरी, अच्छा बंदा है, कर लेना एक्सेप्ट इसका प्रपोजल यार, देख तो कितना क्यूट है, तेरी जगह मैं होती तो दो मिनट में कर लेती। सानिया बोली, भाड़ में जाओ तुम भी। ज़मीन गुस्से से चीखी और फिर काम करने के बाद बाहर निकल गई। सब लोग वैन में जा रहे थे कि जरमीन भी उसमें बैठने लगी। जरमीन मेरी बात सुनो। जैन जो गाड़ी से टेक लगा कर खड़ा सिगरेट पी रहा था उसे देखते हुए बोला, तुम जाओ। जैन ऑफिस वैन के ड्राइवर को बोला, जिस पर वो हुक्म मिलते ही गाड़ी स्टार्ट कर चुका था। गाड़ी में बैठी लड़कियों ने देखा था कि जरमीन जैन की गाड़ी में बैठ रही है। जरमीन को इसकी गाड़ी में बैठना पड़ा क्योंकि वैन जा चुकी थी और वैसे भी वैन उस तरफ नहीं जाती थी जिस तरफ इनका घर था। पहले दूसरी साइड पर रहने की वजह से गाड़ी उसके घर के पास रुक जाती थी। जरमीन सारे रास्ते ही मुंह बनाकर आई थी, पर जैन खुश था, जो भी था वो इसके साथ आई तो थी। अगली सुबह भी जरमीन जैन के साथ आई थी। ऑफिस की लड़कियों और लड़कों ने उसे देखा था। जरमीन चुपचाप अपना काम कर रही थी। सानिया भी उसके पास बैठी हुई थी। दोनों बातें करते हुए काम कर रही थी। सानिया खुश थी जरमीन के लिए, पर बाकी बहुत सी लड़कियां जेलस हो रही थी। वैसे बहुत नेक पारसा बनी फिरती है, चक्कर इसका नए बॉस के साथ चल रहा है। एक लड़की इसके पास से गुजरते हुए बोली। जरमीन इसकी बात सुनकर लब भींच गई। ज़्यादा बकवास मत करो तुम लोग, जली हुई औरतें हैं सब। सानिया मुंह बनाकर बोली थी, जिस पर वो चुप हो गई। जरमीन अंदर ऑफिस किसी काम से गई थी और फिर थोड़ी देर बाद वापस आई तो लड़कियां फिर से शुरू हो चुकी थी। पता नहीं क्या करती है इतनी देर देर तक अंदर, ऐसे तो कोई नहीं साथ लगता, कोई ना कोई चक्कर तो लगा है जो इतना हैंडसम बंदा आगे पीछे का फिर रहा है। दो लड़कियां मजाक बनाते हुए एक दूसरे के हाथ पर हाथ मारते हुए हंस दी। जरमीन भी बल लब भींचे चुप सी बैठी हुई थी। इसने किसी को एक भी लफ्ज़ नहीं कहा था। हमारा भी कोई चांस है या फिर सिर्फ पैसे वालों का? इसके ऑफिस का एक आदमी बोला था कि वही जैन आया और जो कब से बातें सुन रहा था। इस आदमी के मुंह पर उसने कस के मुक्का मारा। बकवास करते हो, तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा मैं। जैन ने उसके चेहरे पर एक बात एक मुक्का मारा था। जैन प्लीज़ छोड़े उसे, प्लीज़ जैन। जरमीन आगे बढ़कर पीछे करते हुए बोली। जैन ने एकदम से जरमीन की कलाई से थाम कर अपने करीब करते हुए इसकी कमर पर हाथ रखा था और बिल्कुल अपने पास कर लिया। मेरी बीवी, तुम औरतों की तरह यहाँ मर्दों का दिल बहलाने नहीं आती, अपना काम करने आती है, इसीलिए आइंदा बकवास की तो सबकी जान ले लूँगा। और ये लड़की मेरी बीवी है, सुना तुम सबने? जरमीन जैन शाह ये है जैन शाह की बीवी, इसकी मोहब्बत, इसका इश्क, और जो मेरी बीवी या मोहब्बत के बारे में कुछ भी बकवास करे मैं इसकी जान भी ले लूँगा। जैन की आवाज़ पूरे ऑफिस में गूंज रही थी। सभी सन्नाटे में आ चुके थे। सारी लड़कियां हैरानगी से सब देख रही थी। सानिया के चेहरे पर मुस्कुराहट थी और बाकी बहुत से चेहरों पर शर्मिंदगी और हैरत। जरमीन की आंखों में नमी थी। जैन ने उसका हाथ थामा और उसे अंदर ऑफिस की तरफ ले गया। तुम ठीक हो जरमीन? उसे चेयर पर बिठाकर इसको पानी का गिलास पकड़ाया और मोहब्बत भरे लहजे में बोला, जी मैं ठीक हूँ। जरमीन सर को झुकाए हुए बोली, जवाब क्यों नहीं दिया तुमने सबको? क्यों सुन रही थी सबकी? जैन इस पर झुका गुस्से से बोला, क्या जवाब देती? आपने कोई ऐसा एहसास या मोहब्बत मुझे नहीं दिया कि मैं आपका नाम लेकर खुद को मुतारफ़ करवाती। जरमीन तंजिया बोली, जरमीन मैं तुमसे अपने किए के हर गुनाह की माफ़ी मांगता हूँ, प्लीज़ माफ़ कर दो मुझे। वो नीचे उसके पास बैठ के कदमों में बैठ गया। I am sorry Zarmeen. वो इसके हाथों को थामे बोला। जरमीन इसकी तरफ देखा जिसके चेहरे पर सच में शर्मिंदगी थी। मुझे घर जाना है जैन। जरमीन आहिस्ता आवाज़ में इसकी बात को इग्नोर करते हुए बोली, मैं तुमसे हमेशा माफ़ी का तलबगार रहूँगा, जब भी हो सके मुझे माफ़ कर देना। वो इसकी तरफ देखते हुए इसके माथे पर लब रख के बोला, चलो तुम्हें छोड़ दूँ। वो गाड़ी की चाबी लेकर बाहर की तरफ निकला और साथ जरमीन का हाथ पकड़ लिया और पूरे ऑफिस के सामने उसे साथ लेकर गया। सारे ऑफिस ने जैन के साथ जरमीन को इस तरह देखकर शर्मिंदगी महसूस की थी। आज तैयार रहना, आज आलम भाई और हुरैन का रिसेप्शन है फार्म हाउस में और तुम मेरे साथ जा रही हो, आखिर को इस घर की बहू हो। शान महानूर के पास आकर बोला, जिस पर इसने इसे घूर कर देखा। मैं नहीं जा रही, मेरे पास कपड़े नहीं है और सोचना भी मत ऐसे सड़े हुए तुम्हारे भाई के रिसेप्शन में मैं जाऊंगी। महानूर ने बहाना बनाया, जाना तो होगा, कपड़े नहीं है तो मैं नया ड्रेस ला दूंगा, पर जाना है। चलो चलो तुम्हें ड्रेस ला कर दे दूँ, पहले तुम्हारा बहाना ख़त्म हो जाएगा। वो महानूर को खींचते हुए बाहर ले गया। दोनों गाड़ी में बैठे थे और मॉल की तरफ निकल गए। महानूर का भी दिल कर रहा था, इसीलिए वो चुपचाप इसके साथ चली गई।
वहाँ दोनों ने ड्रेस लिया और शान ने उसे खाना खिलाया और आइसक्रीम खिलाई और फिर दोनों वापसी के लिए घर आ गए। पर घर आकर इनके होश सही मायने में उड़े थे क्योंकि जैन और जरमीन सामने ही सोफे पर बैठे हुए थे और जरमीन के चेहरे से लग रहा था वो कितने गुस्से में। कहाँ थी तुम महानूर? जरमीन इसकी तरफ देखते हुए गुस्से भरे लहजे में तहमिल से बोली, आप ही वो मैं शान के साथ गई थी। महानूर ने डरते हुए कहा, तुमने झूठ बोला था हम तुम्हारी याददाश्त के बारे में, तुम्हें सब याद है? जरमीन इसे घूरते हुए बोली, आप ही वो क्या वो क्या वो लगा रखा है, सब ने मुझे बेवकूफ़ बनाने का सोच रखा है, इसको बेवकूफ़ बना लो, ये बेवकूफ़ बन जाएगी। जरमीन गुस्से से बोली, और आप जैन, आपने फिर से मुझे धोखा दिया, बातें तो आप बहुत करते हैं पर आप भी एक नंबर के झूठे। जरमीन का लहजा नम और शिकवा करता हुआ था। जरमीन मेरी बात, जैन अभी बोलता जरमीन गुस्से से इशारा करते हुए अपनी रूम की तरफ चली गई। मेरा क्या कसूर है, तुम्हारा कसूर है, और मुझे क्यों और तुमने झूठ बोला और तुम मेरे सामने बड़े मस्कीन बन रहे थे। जैन ने दोनों को डांटा था। सॉरी भाई, हमें नहीं मालूम था आप ही इतना सख्त रिएक्शन देंगे और हम तो बस शॉपिंग करने गए थे, सोचा आपके आने से पहले आ जाना है। महानूर बोली, अल्लाह ने तुम्हें ठीक कर दिया है, ये बहुत अच्छा है, बाकी जरमीन को मनाने की कोशिश करता हूँ मैं अब। जैन इसके सर पर हाथ रखते हुए बोला, जिस पर महानूर और शान मुस्कुरा दी। भाई हम दोनों आज जा रहे हैं शाह भाई के रिसेप्शन पर। शान बोला तो जैन ने सर हिला दिया। ठीक है तुम लोग जाओ, ध्यान से जाना। जैन बोलते हुए रूम में आ गया। हुरैन काफ़ी ज़्यादा खौफजदा थी क्योंकि आज उसके गले पर छुपाने के लिए कुछ भी नहीं पहन रखा था। बस ब्यूटिशियन ने कहा था कि इसकी गर्दन पर इसका दुपट्टा सेट करेगी, इसकी गर्दन नजर ना आए। माशाअल्लाह बहुत प्यारी लग रही है, किसी गुड़िया की तरह। वो इसको मुकम्मल तैयार करने के बाद बोली। हुरैन फीका सा मुस्कुरा दी। इसके जाने के बाद हुरैन आईने के सामने जाकर खड़ी हो गई थी। हल्के स्किन कलर की मैक्सी और उस पर गोल्डन काम और हल्की सी ज्वेलरी और मुनासिब सा मेकअप जो उसके और भी पुरकशिश बना रहा था। वो सच में कोई आसमान से उतरी परी जैसी लग रही थी। मासूम से चेहरे पर बड़ी बड़ी आंखों, इनमें छुपा एक खौफ इसे और भी पुरकशिश बना रहा था। दरवाजे के खुलने की आवाज़ सुनकर जब हुरैन ने दरवाजे की तरफ देखा, जहां से आलम शाह अंदर दाखिल हुआ, जिसने थ्री पीस पहन रखा था और किसी रियासत के शहजादे सी चांद से शान से चलते हुए अंदर दाखिल हुआ और हुरैन को देखते हुए इसकी तरफ बढ़ा। कुछ भी बोले बिना बस इसके चेहरे को थाम कर इसके चेहरे पर अपना अंगूठा फेरते हुए इसकी तरफ देख रहा था। हुरैन ने उसके करीब आने से आंखों को जोर से मीच लिया। मेरी तरफ देखो नैन, मैं आज इन आंखों में अपने लिए मोहब्बत देखना चाहता हूँ। आलम इसकी तरफ ही देख रहा था, जिसने आलम के कहने पर डरते डरते आंखों को खोला। इन आंखों में आज पानी क्यों है? मुझे बस इनमें अपने लिए मोहब्बत चाहिए, कोई खौफ कोई दर्द कुछ नहीं, बस इन आंखों में आलम शाह होना चाहिए। आलम इसका आंखों में देखते हुए बोला, शाह जी प्लीज़ चलें, अभी मुझे सुनो। आलम शाह ने इसके लिपस्टिक लगे होठों पर उंगली रखते हुए कहा, मैं ये नहीं कहूँगा तुम बहुत खूबसूरत लग रही हो। आलम शाह के बोलने पर हुरैन ने उसकी तरफ देखा, आंखों में खौफ उभरा।
मुझ में मेरी नैन हर हाल में बहुत प्यारी लगती है, वो जिस तरह की भी हो। आज मैं एतराफ़ करता हूँ, मुझे मेरी नैन की बातों से मोहब्बत है, मुझे उसकी ज़िद्दी अंदाज से मोहब्बत है। जब जब वो कहती है शाह जी, मुझे लगता है जैसे उससे प्यार से मुझे किसी ने नहीं पुकारा। आलम शाह की दुनिया हुर ऐन आलम शाह है। आलम इसकी आंखों में देखते हुए बोला, जहाँ से अब कई आंसू बहकर इसके गाल पर आ चुके थे। शाह जी, हुरैन मनमनाई थी। जी शाह की जान, क्या मेरे जिस्म पर लगे बदनुमा दाग आपको तकलीफ़ नहीं देंगे? हुरैन अजीब से अंदाज में बोली, मुझे नैन से मोहब्बत है और मोहब्बत जिस्मों का खेल नहीं होते। आलम ने बोलते हुए इसके माथे पर लब रखे और फिर आंखों पर। नैना आलम शाह का इश्क है। इस पूरे साल में जितना मैं तड़पा हूँ तुम्हें बयान नहीं कर सकता। काश अपना दिल निकाल कर तुम्हारे सामने कर सकता। आलम ने हुर ऐन की तरफ देखा था और फिर आराम से इसका दुपट्टा जो गर्दन पर था उसे पीछे किया। हुरैन ने खौफ से उसका हाथ पकड़ लिया। नहीं शाह जी प्लीज़। हुरैन को डर था कहीं आलम शाह इसकी जले निशान को देखना ले। आलम ने इसे चुप करवाया था। हुरैन ने आंखों को फिर से बंद कर लिया और होठों को भींच लिया। मैंने कहा है नैन, मेरा इश्क है। आलम इसका खौफ ख़त्म करने के लिए इसके जले हुए निशान पर अपने होठ रखे थे। हुर ऐन ने आंखों को खोलते हुए आलम की तरफ देखा। अब जो इस तरह करने के बाद इसको देख रहा था। चले, आलम वापस दुपट्टा ठीक करते हुए मुस्कुराहट के साथ बोला। हुरैन ने हैरान नज़रों से उसकी तरफ देखा। चलो सब हमारा इंतज़ार कर रहे हैं बाहर। आलम इसके गाल थपथपा कर बोलते हुए अपने हिसार में लिए बाहर की तरफ निकल गया। हुरैन अभी भी कई खोई सी थी, इसके लिए यकीन कर लेना मुश्किल था। जिस चीज़ का वो खौफ लेकर बैठी थी वो खौफ इससे आलम शाह ने पाँच मिनट में दूर कर दिया था। अब जो भी था, हुरैन को खुद का वजूद बहुत हल्का फुल्का लग रहा था, इसीलिए वो मुस्कुरा दी और आलम का हाथ पर अपने हाथ की गिरफ्त मजबूत कर ली। ज़रमीन दरवाज़ा खोलो प्लीज़ यार। ज़ैन कब से दरवाज़ा बजा रहा था। पहले तो वो चुपचाप अपने कमरे में गया, पर वहाँ उसे ज़रमीन कहीं नहीं मिली, इसीलिए अब इसके कमरे में आया था, क्योंकि वो गुस्से से अपने कमरे में आ गई थी। यहाँ से चले जाए ज़ैन, मुझे आपसे कोई बात ही नहीं करनी। अंदर से ज़रमीन की बेजार सी आवाज़ थी। ज़ैन ने महसूस किया था इसकी आवाज़ में नमी भी है। प्लीज़ ज़रमीन, एक दफ़ा मेरी बात तो सुन लो, मुझे इस बारे में कुछ पता नहीं था। ज़ैन ने दरवाजे के साथ सर टिका दिया। मुझे कुछ नहीं सुनना, मेरी ज़ात सबके लिए मजाक है। जिसका दिल करता है मुझसे झूठ बोल देता है, जिसका दिल करता है ज़िंदगी में एहसान के तौर पर शामिल करता है, और जिसका दिल करता है बदले के लिए यूज़ कर लेता है मुझे। अंदर से ज़रमीन रोते हुए चीखी थी। ज़रमीन एक दफ़ा दरवाज़ा खोल कर मेरी बात तो सुन लो यार, एक दफ़ा बस। ज़ैन ने इल्तिजाइया कहा। जाइए यहाँ से, सुना नहीं आपने, मुझे नहीं करनी आपसे कोई भी बात, नहीं करनी, मतलब नहीं करनी, जाओ। ज़रमीन रोते हुए ऊंची आवाज़ में चीखी। ज़ैन चुप सा कर गया था और वापस अपने कमरे में आया। ज़ैन भाई सब ठीक है ना? ज़ैन जब वापस कमरे की तरफ जा रहा था तो शान बोला। वो दोनों कब से सुन रहे थे पर बोले नहीं थे। ज़ैन ने शान की तरफ देखा था और थके हुए अंदाज में उसकी तरफ फीका सा मुस्कुरा कर रूम की तरफ बढ़ गया।
महानूर आई थी और ज़रमीन के कमरे की तरफ गई। आप ही दरवाज़ा खोले वरना मैं कुछ कर लूँगी खुद को। महानूर जो कब से सब सुन रही थी ज़रमीन के पास आई और गुस्से से बोली। ज़रमीन ने उसकी बात सुनकर दरवाज़ा खोल दिया। महानूर गुस्से से उसके पास आई और उसका रुख अपनी तरफ किया। क्या मसला है आप दोनों के साथ? एक दूसरे के लिए रो भी रहे हो और इस तरह करते हैं आप दोनों। पहले अन्ना में आकर उन्होंने आपको सज़ा दी और अब आप ही प्लीज़ बस कर दें। दोनों एक दूसरे के साथ जुल्म करना यार, बस कर दो। महानूर इसके रुख अपनी तरफ करते बोली, आप दोनों की बातें सुनती रही हूँ मैं, खुद का सब क्लियर करूँ, आप क्यों नहीं सब ठीक करते आप दोनों? वो आगे बढ़ रहे हैं तो आप भी इनका हाथ थाम लो आप ही, वरना इस दफ़ा ज़ैन भाई सही में टूट गए तो आपको इनके वापस नहीं ला पाओगी और पछतावा रह जाएगा बस। महानूर बोलते हुए वापस जाने लगी। और दूसरी बात, ज़ैन भाई को कुछ मालूम ही नहीं था मेरी याददाश्त का, ये सिर्फ मुझे पता था और किसी को नहीं, सो इनको गलत मत कहिएगा। इसमें सब मैं शान के साथ जा रही हूँ आलम भाई के रिसेप्शन पर, शायद आज वहीं रहे हम। महानूर बोलते हुए निकल गई। शान भी उसके पीछे गया था। ज़रमीन वही ज़मीन पर बैठी चली गई और गुजरे वक्त को पल को याद करते हुए रोने लगी। ज़ैन, ज़रमीन बस सोच कर ही रह गई थी। रिलैक्स यार, सब ठीक हो जाएगा। शान गाड़ी चलाते हुए महानूर के हाथ पर हाथ रखते हुए बोला, हम जानती हूँ ठीक हो जाएगा, पर कब कब ये दोनों एक दूसरे के साथ ठीक होंगे? मैं आप ही को खुश देखना चाहती हूँ, इनकी आंखों में वीरानी नज़र आती है मुझे। कोई शौक नहीं था मुझे कि मैं ये सब ड्रामा करती, मैंने ये सब इसीलिए किया क्योंकि ये दोनों अपनी अपनी जगह ठीक हो सकें। महानूर सर को टेक लगाकर इसकी तरफ देखते हुए बोली, हो जाएगा, तुम परेशान मत हो, आज प्लीज़ इंजॉय करना सबके साथ बस। शान मुस्कुराते हुए इसके हाथ को दबाकर बोला। महानूर मुस्कुरा दी। वैसे बहुत प्यारी लग रही हो आज यार तुम। शान ने उसकी तरफ देखते हुए प्यार भरे लहजे में कहा, तो आगे प्यारी नहीं लगती मैं? वो अच्छा तो मैं अब कहाँ प्यारी लगने लगी हूँ, दूसरी की याद आ रही होगी तुम्हें। महानूर चिढ़ कर बोली, यार वो मजाक था बस मेरा, मेरी चुड़ैल उठ जाएगी, मुझे क्या पता था मेरा मजाक मेरे फ्यूचर पर बहुत असर करेगा और तुम औरतें सब भूल जाओगी, पर मजाक में की हुई मर्द की दूसरी शादी की बात नहीं। श्याम सामने देखते हुए मुंह बनाकर बोला, हाँ मजाक तुम लोग तभी करते हो जब कोई ना कोई सीन हो, वैसे तो तुम लोग ऐसी बातें करते नहीं हो। महानूर बात में से निकालने की हुनर जानती थी। उफ महानूर, तुमसे कोई जीत नहीं सकता, माफ़ कर दो मेरी माँ। शान अपने हाथ हार मानते हुए मुस्कुरा दिया। हाँ बिल्कुल सही, अब मत करना ऐसी फजूल बात, इसके लिए जाओ तुम्हें माफ़ किया, बस मेरी तारीफ़ कर दिया करो वो रोज़ाना। महानूर इसकी तरफ रुख करते हुए थोड़ी के नीचे हाथ रख कर मुस्कुरा के बोली, यस माय लेडी, ऐसा ही होगा। शान भी हंस दिया, पर दोनों वक्त से अनजान थे। वक्त एक दफ़ा फिर से सबसे एक इम्तिहान लेने वाला है। रिसेप्शन का इंतज़ाम फार्म हाउस के बाहर खुली जगह पर रखा गया था। पूरे इतराफ़ को बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया था। दरमियान में रेड कारपेट था जिस पर दोनों चलकर आने वाले थे। आलम शाह ने हुरैन को हाथ थाम रखा था और अंदर की तरफ बढ़ा। सामने कैमरा और इनके गिर्द मसनूई धुआँ छोड़ा गया था और साथ ही दोनों इतराफ़ से फूलों की बरसात की गई। दोनों की जोड़ी बिल्कुल परफेक्ट लग रही थी। हवेली वाले भी वही सब वहीं थे। हुरैन के चेहरे पर खुशी तो तब खुली जब इसने सामने अपने माँ बाप और भाई को देखा। शाहजी मम्मा बाबा, हुरैन खुश होते हुए इसकी तरफ़ देखकर बोली, मेरी नैन की खुशी है और इसके लिए अपने ना हो ऐसा हो सकता है। आलम शाह ने इसके और अपने करीब किया। हुरैन की आँखों में नमी आ गई। Thank you Shah ji, thank you so much. वो नम आँखों से उसकी तरफ़ देखते हुए बोली, इस वक्त वो अपनी इतनी खुश थी कि इसका वजूद लजर रहा था। आराम से। आलम इसकी कैफियत समझते हुए बोला था, जिस पर वो मुस्कुरा दी। वो दोनों चलते हुए स्टेज की तरफ़ गए थे। मिसेस सुलेमान और सुलेमान साहब इसे खुश देखकर खुश थे। मिसेस सुलेमान और सुलेमान साहब उससे मिले। मम्मा बाबा आप यहाँ, मैं बहुत खुश हूँ। वो इनके गले लगी थी। इन दोनों ने इसे प्यार दिया था। फिर इसने अनाबिया और साइम से भी मिले। हमेशा खुश रहो। अनाबिया हुरैन को प्यार देते हुए बोली। हुरैन मुस्कुराई थी। वहाँ महानूर और शान भी आए हुए थे। महानूर इससे मिली थी और दोनों एक दूसरे को देखकर खुश भी हो गई थी। महानूर भी सबसे मिली थी, पर कोई था जो यहाँ खुश नहीं था इन सबको देखकर। शाहजी मैं बहुत खुश हूँ, मैं आपका आपको बता नहीं सकती। हुरैन सबसे मिलकर बोली थी। अब दोनों ही थे जो वहाँ बैठे थे। तुम खुश हो तो मैं भी खुश हूँ। अभी तो एक और सरप्राइज़ है तुम्हारे लिए। वो उसके चेहरे पर आई लट को पीछे करते हुए मुस्कुराया। सच्ची शाहजी बताई क्या है? हुरैन खुश होते हुए बोली, अभी नहीं, बाद में। आलम शाह मुस्कुराते हुए इसे बोला था और फिर बहुत खुश था क्योंकि हुरैन खुश थी सबको वहाँ देखकर। सब लोगों ने तकरीब बहुत अच्छी तरह एंजॉय की थी। महानूर शान के साथ हवेली चली गई। हुरैन से सब मिलकर घर चले गए थे। मैं खुश हूँ, शुक्र है हुरैन खुश है। साइम साथ बैठी अनाबिया से बोला, मैंने जब से आलम का पागलपन सुना था शान से, मुझे लगता था आलम हुरैन को बहुत खुश रखेगा। अनाबिया मुस्कुराते हुए साइम से बोली, thank you so much Anabia, हर चीज़ में मेरा साथ देने के लिए। साइम ने उसकी तरफ देखा था। दोनों ऐसे ही बातें करते हुए घर आए थे। ये क्या है? अनाबिया ने इसके आगे एक पेपर किया था जिसको देखते हुए साइम बोला, खोल कर देख ले। अनाबिया मुस्कुराते हुए बोली। साइम ने जब इसे खोल कर देखा तो खुशी से आगे बढ़कर उसे गले लगाया था। ये सच है? कब हुआ ये सब? बताया क्यों नहीं मुझे? साइम ने उसकी तरफ देखते हुए बोला, जिस पर अनाबिया हंस दी। बताने वाली थी, मम्मा के साथ गई थी डॉक्टर के पास, पर अचानक से हुरैन का मामला और फिर ये सब मैं आपको बता नहीं पाई। अनाबिया इसकी तरफ देखते हुए सर को ऊपर किए बोली, मैं तुम्हें बता भी नहीं सकता मैं कितना खुश हूँ। फाइनली हमारे घर भी कोई छोटा सा बेबी आएगा। हुरैन के बाद अब ये होगा। साइम इसे खुशी से साथ लगाए बोला। साइम और अनाबिया की दुनिया मुकम्मल हो चुकी थी। इनकी ज़िंदगी में आने वाली इस नई जान ने इनकी ज़िंदगी को मुकम्मल कर दिया था। ज़रमीन रात को सोई हुई थी। इसके अपने पास किसी का एहसास हुआ और उसके पाँव के करीब बैठा रो रहा था। ज़ैन आप यहाँ? ज़रमीन जल्दी से उठी थी और इसके पास आई थी। ज़रमीन बहुत थक चुका हूँ मैं, आगे ही बहुत ज़्यादा गिल्ट में हूँ, जो कुछ मामू के साथ कर चुका हूँ। इसके बाद तो मुझे इनसे माफ़ी मांगने का भी मौका नहीं मिला। ज़ैन इसकी तरफ देखते हुए थके से अंदाज में बोला, प्लीज़ ज़ैन संभाले खुद को, आप इतने कमज़ोर तो नहीं हो सकते। हाँ मुझे गुस्सा है क्योंकि आप तो अपने थे हमारे, आप कैसे हमारे साथ ये सब कर सकते थे? बचपन का साथ था हमारा। ज़रमीन बोली तो इसका लहजा दुख लिए हुए था। मैं नहीं जानता था ये सब कुछ हो ज़रमीन।
हसैन बाबा ने हम सब पर नज़र रखी हुई थी। वो मामू को नुकसान पहुंचाना चाहते थे मेरे ज़रिए, और तुम दोनों बहनों को भी। परेशान को महानूर पसंद आ गई थी और इसने ज़िद पकड़ ली थी, इसे महानूर चाहिए। जैन बोल रहा था और ज़रमीन उसकी बातें सुन रही थी। मुझे नहीं पता था मामू मुझसे सच जाने बगैर ही उस दुनिया से चले जाएंगे। मैंने ये सब हसैन बाबा से बचाने के लिए किया था। मुझे पहले भी तुमसे मोहब्बत थी और अब भी है। बहुत कुछ गलत किया है बाबा ने, मैं जानता हूँ कुछ भी हुआ है बाबा की वजह से हुआ था, मामू का कोई कसूर नहीं था इसमें। जैन ज़रमीन की तरफ देखते हुए बोला, जो उसकी बातों को समझने के लिए बस उसे देखती रह गई। तो क्या ये सब खेल इनका था, बाबा को बर्बाद करना ये सब? ज़रमीन हैरत से उसकी तरफ देखते हुए बोली, हाँ पता नहीं क्यों पर वो मामू को और तुम दोनों बहनों को बर्बाद करना चाहते थे, पर अल्लाह का ऐसा करना हुआ कि तुम मेरी और महानूर शान की इज्जत बन गई और वो चाह कर भी ये सब ना कर पाए। पर जैन बोला तो ज़रमीन उसकी तरफ देख रही थी। पर क्या जैन? उन्होंने महानूर को घर से निकलवा दिया। इनका पूरा दिल था कि शान महानूर को तलाक दे दे, पर शान की मम्मा ने वक्त पर संभाल लिया था। मुझे नहीं पता ये सब क्यों कर रहे हैं वो, पर जो कुछ भी था इनके पीछे तुम्हें मामू और महानूर को नुकसान पहुंचाने के लिए कर रहे थे सब। जैन बोला था और बेड के साथ टेक लगा गया था। इस वक्त दोनों ज़मीन ज़मीन पर बैठे हुए थे। जैन ने बेड के साथ सर को जोड़ रखा था और ज़रमीन इसके सामने बैठी हुई थी। मैं बहुत थक गया हूँ ज़रमीन, बहुत शर्मिंदा हूँ अपने किए पर। अब बस मेरा दिल करता है इस दुनिया को छोड़ दो, मुझे माफ़ कर दो। बहुत तकलीफ है दी है मैंने तुम पर, खुद पर, एक पल चैन भी नहीं रहा ये सब करने के बाद। इस दफ़ा बोला तो ज़रमीन की इस तरफ देख कर तड़प कर देखा। प्लीज़ जैन, मुझे नहीं मालूम था ये सब। ज़रमीन जैन के हाथों को थाम गई। बाबा के जाने का सब कसूरवार आप लगते थे, मुझे लगता था जैसे सब ख़त्म हो गया हो। बाबा मेरे बाबा मुझे छोड़कर चले गए, वो रोते हुए इस दुनिया से चले गए थे जैन, तो मैं इतनी जल्दी कैसे आपको माफ़ कर देती। ज़रमीन ने उसके हाथों को थामते रोते हुए बोली। जैन ने उसे अपनी तरफ खींचते हुए अपनी बाहों के सार में लिया था। अब वो जैन के साथ लगी अपना हर शिकवा कर रही थी और जैन इसको समेट रहा था। दोनों ही एक दूसरे को समेट रहे थे। मुझे माफ़ कर दो ज़रमीन, मैं बहुत बड़ा गुनहगार हूँ तुम्हारा और महानूर का और मामू का। जैन इसे खुद के साथ लगाए बोला, बस जैन बहुत सज़ा दी है आप, मैं और बहुत थक गई हूँ अब और नई ज़िंदगी शुरू करना चाहती हूँ। ज़रमीन इसके साथ लगी आंखों को बंद किए सुकून से बोली, हाँ अब हमारी ज़िंदगी में सुकून होगा, अब किसी को मैं अपनी या तुम्हारी लाइफ से खेलने नहीं दूंगा। जैन इसके गिर्द मजबूत हिसार बनाए हुए बोला। ज़रमीन ने भी इसके हिसार में खुद को महफूज पाया। आज जो भी था वक्त लगा था, पर दोनों की ज़िंदगी में खुशियाँ लौट आई थी। सर आपने जो काम किया कहा था हो गया। एक आदमी चेयर पर बैठा हुआ था और इसके पास आकर इस आदमी ने बोला, हम्म कल वो लड़की मुझे मेरे पास चाहिए, मुझे वो मेरे पास चाहिए किसी भी तरह। बहुत इंतज़ार किया है मैंने उसका। और वो आदमी खबाजत से हाथ में पकड़ी गन को थामे फेरते हुए बोला, काम हो जाएगा सर जी, वो आपके पास होगी। सब इंतज़ाम इतना अच्छा किया है कि अब कोई भी नहीं बच सकता। वो आदमी सर को झुकाए हुए बोला, पिछले दफ़ा भी हाथ से निकल गई थी पर इस दफ़ा नहीं, इस दफ़ा मुझे वो चाहिए, वो भी अपने पास। वो आदमी का चेहरा गुस्सा था और एक दफ़ा वो फिर से सबकी ज़िंदगियों में हलचल मचाने वाला था।
शाह जी, आप मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? आलम शाह ने उसका हाथ पकड़ रखा था और इसे अपने साथ लेकर जा रहा था। अभी बताता हूँ। आलम शाह उसे एक नीचे तह खाने में बने कमरे में लेकर गया, जहाँ ऐसे था जैसे ऐसा लग रहा था दुनिया हो। हुरैन ने देखा था वहाँ सब बहुत खतरनाक लग रहा था। शाह जी, ये क्या कहाँ लेकर आए मुझे? हुरैन ने जोर से उसका बाजू पकड़ लिया था, जिस पर आलम शाह ने इसकी कमर पर हाथ रखकर उसके गिर्द हसार और भी मजबूत कर लिया। आलम इसे एक कमरे में ले गया, जहाँ सामने एक आदमी बंधा हुआ था, जिसकी हालत बहुत ख़राब थी और आधे से ज़्यादा इसका जिस्म जला हुआ था। इसके कराहते वजूद पूरे कमरे में गूंज रही थी। इसका वजूद इस तरह था कि इसको देखकर इस कराहियत महसूस हो रही थी। शाह जी, ये कौन है? हुरैन ने खौफजदा लहजे में आलम शाह की तरफ देखते हुए कहा। इसने ज़ोर से उसका बाजू थाम लिया। ये वही शख्स है जिसने मेरी नैन को नुकसान पहुंचाया था। अभी तो इसकी हालत और भी ख़राब होगी। आलम शाह मुस्कुराते हुए इसकी हालत देखकर बोला, शाह जी प्लीज़ चले यहाँ से, मुझे बहुत खौफ महसूस हो रहा है, मुझे नहीं देखना इसे। हुरैन ने इसकी तरफ देखते हुए कहा। आलम शाह को पर आलम शाह ने नाम में सर हिलाया। आलम आगे बढ़ा और इसने हाथ में सामने से पड़ी हुई माचिस ली और इसके आदमी ने आलम के इशारे पर इसकी टांगों पर कुछ पानी नुमा फेंका था। हुरैन ने एक दफ़ा खौफ से आलम की तरफ देखा और अपनी सांस खुश्क होती महसूस हो रही थी हुरैन को। शाहजी प्लीज़ नहीं। हुरैन ने जब आलम का आग जलाते देखी तो बोली और इसके हलक से आवाज़ तक नहीं निकल पा रही थी। इसने तुम्हें नुकसान पहुंचाया था ना? आलम ने हुरैन की तरफ देखा। नहीं नहीं शाहजी, इसको मत जलाना, बहुत पेन होता है, बहुत ज़्यादा मत करना ऐसा शाहजी। हुरैन खौफ के ज़ेर असर इसकी तरफ देखते हुए चिल्लाई थी। कैसे छोड़ दो उसे जिसने मेरी नैन को नुकसान पहुंचाया? आलम जुनूनी अंदाज में बोलते हुए इसके ऊपर माचिस जलाकर फेंक चुका था। हुरैन की आंखों से खौफ फैल गई क्योंकि उस आदमी की चीखें अब पूरे कमरे में गूंज रही थी और आलम शाह के चेहरे पर भरपूर मुस्कुराहट थी। हुरैन ने खौफ से आलम की तरफ देखते हुए कदम पीछे लिए। नहीं नहीं, बहुत पेन होता है, बहुत। हुरैन अपनी मैक्सी संभालते हुए पीछे हटी थी और भागते हुए बाहर निकली। इसको इस तरह देखकर आलम भी इसके पीछे भागा। कमरे में इस आदमी की चीखें थी। नैन रुक जाओ यार, क्या हुआ? आलम इसके भागते हुए बोला और इसे एकदम से पकड़ लिया था। दूर मत करे शाहजी, बहुत बहुत पेन होता है। हुरैन आलम की तरफ खौफ देख से देखते हुए बोली। आंखों से आंसू निकल रहे थे। रिलैक्स, कुछ नहीं होगा। जो मेरी नैन को नुकसान पहुंचाएगा मैं इसे दुनिया से ही हटा दूंगा। सुना तुमने? चलो चलो यहाँ से। आलम इसकी तरफ देखते हुए बोला था और इसे थाम कर ऊपर कमरे की तरफ ले गया, जहाँ पूरे कमरे को फूलों से सजाया गया था। बैठो यहाँ। उसे बेड पर बिठाने के बाद इसके आगे पानी किया था, जिसको नैन ने उसकी तरफ देखते हुए चुपचाप पी लिया। इसकी सिसकियाँ अभी अभी वक्फे से निकल रही थी। आपने क्यों किया ऐसा? हुरैन उसकी तरफ देखते हुए बोली, जो इसके सामने खड़ा इसी को देख रहा था, जो बच्चों जैसी मासूमियत ले उसे बोली, इसे मेरी नैन को नुकसान पहुंचाया था इसीलिए। आलम इसकी तरफ देखते हुए बोला, शाहजी। वो बैठे बैठे उसके साथ लग कर और रोने लगी। बहुत दर्द होता है। आलम शाह ने इसको साथ लगा हुए प्यार से खड़े करते हुए कहा, बहुत दर्द होता है शाहजी, बहुत ज़्यादा। इसने मुझे मारा था, फिर बाद में बहुत दर्द हुआ। मैंने बहुत पुकारा आपको, बहुत ज़्यादा, पर आप नहीं आए। जब जब डॉक्टर हटाया करते थे तब भी बहुत दर्द होता था। मैंने तब तब भी आपको पुकारा, आप नहीं आए। हुरैन अभी भी दुल्हन के लिबास में थी और रोते हुए इसके सीने पर सर रख के सब बता रही थी।
I am sorry मेरी जान, मैं तुम्हें नहीं बचा पाया। अब वादा करता हूँ तुम्हारी हर तरह से हिफाजत करूँगा। वो इसका चेहरा सामने करते हुए प्यार भरे लहजे में बोला और अपने लब इसके माथे पर रख दिए। शाहजी, आपको मुझसे कराहियत महसूस नहीं होती? हुरैन ने उसकी तरफ देख के बोली। आलम ने इसकी तरफ देखते हुए पहले उसके सर से दुपट्टा उतारा और फिर उसकी ज्वेलरी। हुरैन जो अपने सवाल के जवाब के इंतज़ार में थी, घबराते हुए बस उसे देखती रही थी। एक दफ़ा इसने इसे रोकने की कोशिश की, आलम ने आंखें दिखाई तो हुरैन सर को झुका गई। तुम इतनी इन निशान की वजह से कह रही हो ना कि मुझे तुमसे कराहियत महसूस नहीं होती। आलम इसकी तरफ देखते हुए इसकी गर्दन पर अपने हाथ फेरते हुए गंभीर लहजे में बोला। हुरैन ने उसकी तरफ देखते नम लहजे में हाँ में सर हिलाया। हुरैन आलम शाह, आलम शाह को अपनी नैन से इश्क है और ये इश्क इन बदनुमा दागों से कम नहीं होगा। आलम ने उसके कान के करीब बोलते हुए इसकी गर्दन पर होठ रख कर जहाँ वो निशान थे, तभी आलम को हुरैन की सिसकी सुनाई दी। अब बस और नहीं, अब तुम्हें मुझसे कोई दूर नहीं कर सकता, कोई भी नहीं। अब सब गम मिट जाएंगे और खुशियाँ ही खुशियाँ हमारी मुंतज़िर होगी। इसे कहते हुए हुरैन को बेड पर बिठाया और खुद ड्रेसिंग रूम के अलमारी की तरफ बढ़ गया। जब वापस आया तो उसके हाथ में एक डिब्बा था। हुरैन ने उसकी तरफ देखा। आलम ने उसके पाँव के करीब से मैक्सी थोड़ी ऊपर की और आराम से डिब्बा खोलते हुए इसमें से एक पाजेब निकाली थी और उसके पाँव में डाल दी थी। हुरैन के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर गई। प्यारी है। आलम का अंदाज सवालिया था। बहुत प्यारी है, बहुत ज़्यादा। हुरैन खुश होते हुए बोली, पर दूसरी किधर है? दूसरी तब दूंगा जब तुम मुझे एक नैन ला कर दोगी। पहले तो हुरैन उसकी बात समझी नहीं, पर जब समझ आई तो उसने अपना पाँव खींचते हुए आलम शाह को घूर कर देखा। शाह जी आप ना। हुरैन उसे घूर कर जल्दी से अपना चेहरा तकिए में छुपा लिया। आलम शाह का कहकहा गूंजा था, जिस पर हुरैन खुद में और समेट गई। आलम शाह की ज़िंदगी नैन है और उसके बगैर आलम शाह बिल्कुल अधूरा है। आलम गंभीर आवाज़ में इसके पास इसके कान में झुका बोला। आलम शाह के होठों की सरसराहट इसको अपनी गर्दन पर महसूस हो रही थी। शाह जी प्लीज़। हुरैन जल्द से सीधा होते हुए इससे दूर होने लगी। आज नहीं, बिल्कुल भी नहीं नैन, मैंने बहुत इंतज़ार किया और मैं तुम्हारी रजामंदी से ये सब चाहता हूँ। और वो इस पर झुका इसका चेहरा अपनी तरफ करते हुए बोला। हुरैन ने मुस्कुराते हुए नज़रों को झुका लिया था। आलम इसके इजहार पर खिल उठा था। तुम्हें कभी भी आलम शाह से अब शिकायत नहीं होगी नैन। आलम शाह सिर्फ और सिर्फ तुम्हारा है और आज मैं इकरार करता हूँ कि मुझे तुमसे इश्क है हद से ज़्यादा। आलम बोलते हुए इस पर झुका था। हुरैन इसके हर इकरार को खुद को मुकम्मल पा रही थी। दोनों की नई ज़िंदगी की शुरुआत थी या बहुत से मुश्किलों के बाद आज हुरैन को इसका इश्क हासिल मिला था। शान, मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कुछ बुरा हो जाएगा। महानूर बोली तो शान ने उसकी तरफ देखा। महानूर कोई बकवास नहीं, अब कुछ नहीं सुनना मैंने ऐसा कुछ भी, पिछली दफ़ा भी ऐसा ही कहा था और वो सब। शान को अभी भी ड्रेसिंग रूम से बाहर आया था, इसकी तरफ गुस्से से देखते हुए बोला, शान मैं कह रही हूँ मुझे लग रहा है इस दफ़ा फिर से। महानूर बोल रही थी कि शान चीखा। स्टॉप महानूर, जान से मार दूंगा मैं तुम्हें, इस दफ़ा मुझसे दूर जाने की कोशिश की तो। शान उसकी तरफ बढ़ते हुए उस पर झुक कर बोला, शान वो।
मैंने कहा ना, शान इसकी तरफ देखते हुए सख्त लहजे में बोला। शान मेरी बात तो महानूर बोलती। शान ने इस दफ़ा मौके दिया बिना उस पर झुक गया था और इसके होठों को अपनी कैद में लेते हुए इसे दोबारा बोलने का मौका नहीं दिया। शान ने दोबारा से खुद में भींच लिया और गुजरती रात के साथ एक दूसरे में गुम सब भूल गए। रात का आधे से ज़्यादा पहर गुजर गया था। महानूर सो चुकी थी, पर शान की आंखों से नींद कोसों दूर थी। बार बार इसको महानूर की बात याद आ रही थी। इस दफ़ा कुछ बुरा नहीं होगा वरना मैं बर्दाश्त नहीं कर पाऊंगा। शान अपने साथ लेटी महानूर के बालों पर हाथ फेरते हुए बोला और उसको अपने सीने पर सर रख के सो चुकी थी। महानूर को और भी खुद में जोर से भींच कर भींचा और वो करा उठी। शान क्या कर रहे हैं, मैं, मैं पिस जाऊंगी। महानूर गनूदगी में पंजाबी बोली तो शान की परेशानी भरे चेहरे पर मुस्कुराहट खिल गई। पागल लड़की। शान उससे अपने साथ लगाए आंखों को मूंद गया। मामा महानूर किधर है? शान जो महानूर को कब से ढूंढ रहा था, ना मिलने पर उसकी माँ के पास आया। बेटा नाश्ता करने के बाद बाहर वाली साइड पर गई थी, मुझे नहीं पता, फिर भी मैं काम में बिजी हो गई। फिर बाहर पता करो कहीं बाहर गई होगी। मिसेस हुसैन बोलते हुए फिर से काम में लग गई थी। फिर शान ने उसे हर जगह ढूंढ लिया पर वो उसे कहीं नहीं मिली। सब लोग परेशान थे, इसे हर जगह ढूंढने की कोशिश की पर वो कहीं नहीं मिली। इसे कहा था कुछ बुरा होने वाला है और इस दफ़ा भी उसने कुछ नहीं कर पाया। आलम भी हुरैन को लेकर वहीं आ चुका था, जरमीन जैन भी वहीं आ चुके थे। कुछ पता नहीं चल रहा वो कहाँ जा सकती है। शान परेशानी से बोल रहा था, सभी उसके लिए परेशान हो गए थे। जरमीन तो कब से रो रही थी, पर एक जैन था जिसकी नज़र थी किसी पर और वो शख्स हर मिनट पर पल पर नज़र रखे हुए था। मैं यहाँ कैसे? महानूर को होश आया तो कुर्सी के साथ बंधी हुई थी। मैं तो हवेली के पीछे गई थी, कैसे यहाँ? महानूर दिमाग पर जोर डालते हुए सोच रही थी। तभी अंदर कमरे में कोई दाखिल हुआ और उसे इसका वजूद अंधेरे में था, पर महानूर ने इसके कपड़े देखे तो एक दफ़ा खौफजदा हुई। कौन है आप? अंकल प्लीज़ मुझे खोल दे, पता नहीं कैसे आ गई। महानूर हाथों को हिलाते हुए सामने खड़े शख्स को देखकर बोली, तुमने सोच भी कैसे लिया मैं तुम्हें अपने हाथ से जाने दूंगा? तुम तो अपनी माँ से भी ज़्यादा प्यारी हो, बिल्कुल उसकी तरह। सामने खड़े शख्स ने उसकी तरफ खबासत से देखते हुए कहा, आप कैसी बातें कर रहे हैं अंकल? महानूर ने खौफ से उसकी तरफ देखा था और उसकी नज़रों को भी पढ़ रही थी। तुम्हारी माँ से इश्क था मुझे, और देखो तुम बिल्कुल इसी की तरह हो, तुम्हें छीन लेना चाहता था सबसे, परेशान बीच में आ गया, पर क्या हुआ, अब तुम हमेशा मेरे पास रहोगी। वो इसकी तरफ देखते हुए बोला तो उसके चेहरे पर एक साया सा लहराया। खुदा का खौफ करे, आपकी बेटी की उम्र की हूँ मैं, शर्म नहीं आती आपको इस तरह की घटिया बातें करते हुए? महानूर गुस्से से चीखी। बिल्कुल भी नहीं, बहुत वक्त इंतज़ार किया है, तुम्हारे बाप ने छीन लिया था उसे मुझसे, पर अब तुम्हें हासिल करने के बाद मेरा तुम्हारे बाप से बदला पूरा हो जाएगा। वो इसके सामने बैठ के मुस्कुराहट के साथ बोला। महानूर इसका मतलब समझते हुए एक दफ़ा खौफ से कांपी थी। आ रहा हूँ थोड़ी देर में, इसे फ़ोन सुनने को कहा और इसकी तरफ मुस्कुराते हुए देख कर निकल गया। पीछे महानूर खौफ ज़दा सी बैठी रह गई। खुद को खोलने से बहुत कोशिश की, पर कोशिश के बावजूद भी खोल नहीं पाई और बेबसी से फिर से रोने लगी।
मैंने कहा था कुछ बुरा होगा, आंखों में नमी लिए बोली, छोड़े मुझे, क्या बिगाड़ा है मेरे बाबा ने, आपका बताए मुझे। वो शख्स वापस आया तो महानूर चीखी, तुम्हारी माँ से मोहब्बत थी मुझे और बहुत जल्द मैं उससे शादी भी कर लेता अगर तुम्हारा बाप बीच में ना आता। फिर मैंने तुम्हारी फुप्पो को अपनी जाल में फंसा लिया, उससे जब चुप कर शादी कर ली और इसे लेकर घर गया। जब ज़ैन की पैदाइश होने वाली थी तो इसे घर से निकाल दिया ताकि तुम्हारे बाप को अजियत हो, पर तुम्हारी माँ ने और बाप ने फिर भी सब संभाल लिया। वो शख्स कोई और नहीं शान के बाबा थे जिन्होंने महानूर को अगवा किया था। आप इंतहाई गिरे हुए इंसान हैं, शर्म करें, आपकी बेटी की बीवी हूँ मैं। महानूर चीखी, वो मेरा बेटा ही नहीं है, मेरा सिर्फ एक बेटा है ज़ैन। जब वो बोले तो महानूर ने हैरत से उसकी तरफ देखा। तो शान किसका बेटा है? महानूर हैरत ज़रदा सी बोली, ज़हीर मेरे बड़े भाई का बेटा है, वो मेरा नहीं। हसैन शाह सुकून से बोले, मुझे क्यों लेकर आए यहाँ? महानूर को अब सच में से खौफ महसूस हुआ। तुम बिल्कुल अपनी माँ की तरह हो। पहले दिन जब तुम्हें देखा तो मैं तुम्हें तुम्हारी माँ की परछाई दिखाई दी, पर तुम्हारे बाप बहुत तेज़ था। इससे पहले तुम्हारी शादी ज़ैन के साथ करनी चाहिए। हसैन शाह बोला तो महानूर को तब तस्लीम साहब का खौफ का आलम हुआ। क्यों चाहते थे इनकी शादी ज़ैन से हो? तो बाबा सब जानते थे? हाँ, तुम्हारा बाप सब जानता था, पर यह नहीं कि जिस आदमी से वो तुम्हें बचा रहा है इसी आदमी के बेटे से तुम्हारा निकाह कर दिए इसने। वो खबासत से मुस्कुराया। बाहर खड़े ज़ैन, शान और आलम ये सब जानकर बस हैरत ज़दा से थे। तुम्हारे बच्चे को मारने के लिए भी वो एक्सीडेंट मैंने करवाया। पहले ही तुम मेरे हाथ में होती अगर उस दिन शान घर आकर सारा खेल ख़त्म ना कर देता, वरना इस दिन तुम्हें घर से निकाल कर ये वहीं अगवा करवा लेता और तुम्हें सारी दुनिया ढूंढती पर तुम किसी को ना मिलती। हसैन शाह ने एक नए इंकशाफ पर शान के कदम लड़खड़ाए। तो क्या ये सब आपने मुझे हासिल? हम महानूर हैरत ज़दा सी उसे देखते हुए बोली, हाँ, तुम्हें हासिल करना मेरा सबसे बड़ा मकसद था। काश आज तस्लीम जिंदा होता तो मज़ा आता अपनी बेटी को लुटा हुआ देखकर। वो मुस्कुराया, बस एक रात और फिर तुम आज़ाद हो। वो मुस्कुराते हुए इसकी तरफ बढ़ा। मैं सबको बता दूंगी आपका सच। महानूर ने रोते हुए कुर्सी को खोलने की कोशिश की। कौन यकीन करेगा तुम पर? मैं। तभी अंदर शान आया। आपको मैंने अपने बाप माना, सगा बाप, सबसे ज़्यादा चाहा, सबसे ज़्यादा इज्जत दी और आपने मेरे बच्चे को मार दिया। अब क्या? शान अंदर बढ़कर चीखा था। तो तुम इनके बेटे नहीं हो? मुझे देखो, मैं इनका बेटा हूँ, पर उन्होंने मुझे अब तक बख्शा। मुझे और ज़रमीन को अलहदा करने की कोशिश की, पर चाल उनकी थी, बस मैं मोहरा था। अगर तुम्हें महानूर पसंद ना आती और तुम इसे अपनी इज्जत ना बनाते तो महानूर का ये कब को बर्बाद कर चुके होते। ज़ैन बोला तो इसके लहजे में नफरत थी। महानूर भी रोते हुए इनको देख रही थी। आलम शाह के कहने पर पुलिस वहीं आ चुकी थी। शान ने आगे बढ़कर महानूर को खोला था। शान, उन्होंने मारा हमारे बच्चे को। महानूर रोते हुए शान के साथ लग गई। हाँ मैंने मारा, मैंने ही किया, कभी भी नहीं चाहता था कि इस तस्लीम की तुम्हारी बे इस तस्लीम की बेटी तुम्हारी हमसफ़र बनती। हसैन हंसते हुए गन निकाल कर बोला, मैंने ही वो एक्सीडेंट करवाया था इस तरह के तुम बच जाओ पर वो बच्चा मर जाए, पर इससे ये हुआ कि महानूर कोमा में चली गई। मेरा इंतज़ार और भी लंबा हो गया। मैंने हर कोशिश की कि शान महानूर को तलाक दे दे, पर इसने नहीं किया। पर अब नहीं, अब ये लड़की मरेगी, इसको मैं अपने हाथों से मारूंगा। वो खबासत से हंसते हुए बोला।
प्लीज़ पापा, अगर कभी आपने मुझे अपना बेटा माना है तो आप ऐसा नहीं करेंगे। शान उनकी तरफ देखते हुए नम लहजे में बोला। हसैन साहब ने गन नीचे की थी, तभी अंदर पुलिस आई और इस मौके को देखते हुए हसैन शाह ने अपनी गर्दन का रुख महानूर की तरफ किया और गोली चलने की आवाज़ आई और अभी वो दोबारा ऐसा करते पुलिस इसे काबू कर चुकी थी। जैन और आलम इसकी तरफ दौड़े थे क्योंकि गोली महानूर नहीं बल्कि शान को लग चुकी थी। महानूर बस अपने हाथ देखती रह गई जहाँ शान का खून था। मैं वापस आऊँगा, सब सबसे बदला लूँगा, तस्लीम की बेटियों को बर्बाद कर दूंगा, बर्बाद, वो चीखते हुए बोला और पुलिस उसे खींचते हुए ले गई। महानूर का रो रो कर बुरा हाल हो रहा था। शान का खून अभी भी इसके हाथों में लगा हुआ था। जैन भाई, शान ठीक हो जाएगा ना? महानूर रोते हुए से बोली थी, जिस पर इसने इसके सर पर हाथ रखकर तसल्ली दी। सभी बाकी भी थोड़े बाहर वहां आ चुके थे। आप ही शान के बाबा बहुत बुरे हैं, महानूर ज़रमीन के साथ लगी रोते हुए बोली। मिसेस हसैन और मिसेस ज़हीर ने उसकी तरफ देखा। आप ही उन्होंने उन्होंने शान को मारा, अगर शान को कुछ हुआ तो मैं मर जाऊंगी। महानूर रोते हुए इसके साथ लगी बोली। कुछ नहीं होगा, संभालो खुद को। वो इसको सर को सहलाते हुए बोली। मिसेस ज़हीर और मिसेस हसैन को सुल्तान साहब साइड पर ले गए थे और आलम ने इनको सब बताया। मैं सोच भी नहीं सकती थी ये इंसान फिर से इस तरह करेगा। वो इंसान कभी भी नहीं बदल सकता, घटिया ही रहा सारी ज़िंदगी। मिसेस हसैन सुल्तान साहब से बोली। तभी डॉक्टर आया। हमने गोली निकाल ली है, इनके बाजू पर लगी थी, पहले से बेहतर है, डॉक्टर बोलकर चला गया। सब शान से मिले थे और महानूर भी वहीं खड़ी इसको देख रही थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता सबको जैन और आलम ने घर भेज दिया। महानूर वहीं रही और रात को भी इसके पास थी। सुबह इसको जैन ने बाहर आने को कहा और डॉक्टर अंदर गई जल्दी से। क्या हुआ जैन भाई, सब ठीक तो है? महानूर ने इनको जल्दी से अंदर जाते हुए देख कर कहा। पता नहीं, नर्स चेक कर रही थी और फिर उसने डॉक्टर को अंदर बुलाया। जैन बोला तो महानूर परेशान सी रोने लगी। सॉरी, आपके पेशेंट को होश नहीं आया और वो कोमा में चले गए। डॉक्टर बोलकर वहां से चले गए थे। महानूर रोते हुए जैन को देखा और फिर अंदर की तरफ भागी। शान उठो, तुम ऐसा नहीं कर सकते। महानूर रोते हुए उसे बुला रही थी। भाई ये बिल्कुल ठीक था, ऐसे कैसे हो सकता है? महानूर रोते हुए बोली थी और इसके पास बेड पर सर रख कर और बे और बेतेज़ी से रोने लगी। मैं मर जाऊंगी शान अगर तुम ठीक ना हुए, महानूर बोली तो शान जो सारा नाटक कर रहा था आंख खोल कर उसकी तरफ देखने लगा। जैन के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। जैन इसे घूरते हुए बाहर चला गया। कैसा फील हुआ? शान की आवाज़ सुनकर महारून महानूर ने सर उठाकर उसकी तरफ देखा। शान तुम ठीक हो? महानूर खुश हो गई। हाँ, मैंने सोचा देखूँ तो सही मेरे नूरे कैसे रोती हैं। शान मुस्कुराहट के साथ बोला। शट अप, जान ले लूंगी तुम्हारी, शर्म नहीं आई तुम्हें? रो रो कर मेरा बुरा हाल हुआ और तुम। महानूर रोते हुए इसे देख कर जाने लगी। I am sorry my love, मैं खुद डर गया था, अगर तुम्हें गोली लग जाती तो एक दफ़ा फिर से शान बर्बाद हो जाता। शान जाती हुई महानूर को बोला जो वापस मुड़ते हुए इसके पास आ गई। तुम ठीक हो ना आप? दर्द तो नहीं? बिल्कुल ठीक हूँ, तुम मेरे साथ हो तो मुझे कुछ नहीं हो सकता। उसके हाथ थाम कर होठों से लगाकर बोला। महानूर मुस्कुरा दी। मैं बाबा की तरफ से शर्मिंदा हूँ, मुझे नहीं मालूम था वो इस हद तक जा सकते हैं कि हमारा बच्चा। शान बोलते हुए चुप हो गया।
इसमें तुम्हारा कोई कसूर नहीं, भूल जाओ और अल्लाह बेहतर करेगा हमारे हक में। mahanoor बोली तो shayaan ने सर हिलाया। फिर दो दिन बाद shayaan हॉस्पिटल से घर आ गया था और फिर रेयान की शादी की तैयारी चल रही थी। घर में सभी खुश थे। हुरैन भी अब वहीं हवेली में थी। आलम शाह से एक मिनट के लिए भी अपनी नज़रों से ओझल नहीं होने देता था। इसके जले निशानों पर इसके कम्प्लेक्स को सब ने दूर कर दिया था। वो मुतमईन से पूरे घर में फिरती थी। सब इसे छोटे बच्चों की तरह ट्रीट करते थे। अनाबिया अपने घर में खुश थी साइम के साथ, और ज़रमीन ज़ैन अभी तक अपने घर में ही थे। सबकी गलतफहमियां ख़त्म हो चुकी थी। एक इंसान के बदले ने बहुत लोगों को नुकसान पहुंचाया था, पर वो अपने अंजाम तक भी पहुंच गया। आज शाह हवेली में रयान शाह का वलीमा था और सभी वहाँ इकट्ठे हुए थे। सुल्तान शाह ने ज़ैन को भी वहाँ बुलाया था। जो भी था वो इस घर का खून था, हसैन का बड़ा बेटा, इसीलिए ज़ैन और ज़रमीन भी वो दोनों वहीं थे। आलम ये नहीं संभाल सकती, प्लीज़ कुछ करें। हुरैन तैयार होकर जब कमरे में आई, आलम अपनी काली शलवार कमीज़ पहनकर खड़ा बालों को बना रहा था। इसे जब हुरैन की तरफ देखा तो देखता रह गया, क्योंकि इसने ब्लैक कलर की शॉर्ट फ्रॉक पहन रखी थी और और बुरी तरह से इस दुपट्टे के साथ उलझ रही थी। आलम मुस्कुराया और इसकी तरफ देखने लगा, जो मासूमियत लिए इसको दुपट्टा पकड़ा चुकी थी। आलम ने दराज में से पिन ली और फिर सही तरीके से इसका दुपट्टा पिन किया, जिस पर हुरैन खुश हुई थी। हाय अल्लाह जी, शाह जी आपने कितना अच्छा कर दिया है, मैं सदके जाऊँ आपके। हुरैन सामने आईने में देखते हुए बोली तो आलम शाह ने हैरान होते हुए इसकी तरफ देखा। ये किसने सीखा है? आलम इसके पीछे खड़े होकर सामने आईने में देखते हुए बोला, आपकी मम्मा ने कहा मुझे आते हुए मैंने पूछा ये किसको कहते हैं, तो उन्होंने बताया कि जब आपको कुछ अच्छा लगे तो उसको लिए मैंने कह दिया। हुरैन आईने में देखते हुए बोली, माशाअल्लाह जी हम कितने प्यारे लग रहे हैं ना। हुरैन इसकी तरफ रुख करते हुए बोली, जिस पर आलम शाह एक दफ़ा फिर से हैरान हुआ। शाह जी यहाँ प्यार दे, मैं फिर मैंने जाना है। हुरैन अपने माथे की तरफ इशारा करते बोली, पर मुझे तो यहाँ करना है प्यार। आलम इसके होठों पर उंगली फेरते हुए बोला, रहने दे शाह जी, मैं चलती हूँ। हुरैन इसको घूरते हुए जाने लगी थी कि आलम शाह ने उसकी कमर के गिर्द हसार मजबूत बनाकर इसे अपनी तरफ खींचकर करीब करते हुए इसको मौका भी नहीं दिया था और बोलने का, और इस पर झुका था। शाह जी बहुत बुरे हैं आप। आलम शाह पीछे हुआ तो हुरैन गुस्से से बोली और सामने आईने में देखा, जहाँ शुक्र है लिपस्टिक फैली नहीं थी। उफ शुक्र है। हुरैन बोलते हुए घूर कर जाने लगी। एक मिनट, आलम बोला और फिर उसके माथे पर लब रखे थे। मेरी नैन सबसे ज़्यादा क्यूट लग रही है। वो इसकी तरफ प्यार भरे लहजे में देखते हुए बोला। हुरैन मुस्कुरा दी। ज़ैन मुझे ज़्यादा आपको टाइम लगता है, हर चीज़ तो निकाल कर गई थी, अब क्या रह गया आपका। ज़रमीन को ज़ैन के कमरे में बुलाया था, जिस पर वो तपी हुई वापस आई थी। जान तुमसे प्यार करना रह गया, जब मैंने देखा मेरी बीवी जो इतनी प्यारी लग रही है मुझे अपनी शक्ल दिखाए बिना ही जा रही है, मैंने सोचा कोई बहाना कर दिया जाए। ज़ैन इसको खींचते हुए अपनी बाहों में हसार में ले गया। ज़ैन पागल है आप, बाहर देर हो रही है और आप मुझे प्यार करने के बहाने ढूंढ रहे हैं, हद होती है वैसे। ज़रमीन इसके सीने पर मुक्का मारते हुए बोली।
यार आज इतनी हसीन लग रही हो कि मुझसे नहीं रहा गया। जैन ने ज़रमीन की तरफ देखा था जिसके काले रंग की कमीज़ और साथ प्लाजो पहन रखा था। सबने आज काला रंग पहन रखा था, लड़कों ने भी और लड़कियों ने भी। ज़रमीन और जैन दोनों ही प्यारे लग रहे थे। जैन अब देख लिया, अब चले, आप भी चलें। ज़रमीन जल्दी से बोली, चलते एक मिनट। जैन इसको देखते हुए प्यार से बोला, बहुत प्यारी लग रही हो तुम ज़रमीन। उसके चेहरे पर आए बालों को पीछे करते हुए गंभीर लहजे में बोला और उसके कान को लो को प्यार से छूते हुए पीछे हटा। मेरी ज़िंदगी में आने का शुक्रिया और इसे बहुत ज़्यादा खूबसूरत बनाने का भी शुक्रिया। वो बोलते हुए इसके माथे पर लब रखने के साथ इसके हाथों में गजरे पहनाए तो ज़रमीन ने खुशी से उसकी तरफ देखा। जैन thank you. ज़रमीन खुश हो गई थी। जैन ने उसकी तरफ देखते हुए दूसरा भी ड्रेसिंग से उठाकर उसके हाथ में पहना दिया। चलो अब चलते हैं। इसको हाथ थामते हुए होठों से लगा कर बोला और फिर दोनों बाहर की तरफ बढ़ गए। क्या शौक था हीरो बनने का और बाजू पर गोली खाने का। mahanoor इसको बालियों को कंघी करते हुए बोली, जिसके बाजू पर प्लास्टर लगा हुआ था, इससे काम नहीं हो रहा था। mahanoor चिढ़ कर बोल रही थी क्योंकि shayaan जानबूझकर इसे अपने काम कह रहा था और वो मुकम्मल तैयार हो चुकी थी। मैं ना खाता तो पता क्या होता। shayaan ने एक हाथ इसको अपने पास खींचा था और इसे दीवार से लगाकर जो हाथ ठीक था आगे करते हुए इसके जाने का रास्ता बंद कर दिया। मैं मर जाती, अच्छा था तुम्हारी जान छूट जाती। mahanoor बेजार लहजे में बोली, mahanoor ऐसे मत कहो, इस दफ़ा तुम्हें कुछ भी होता पहले मैं मर जाना था। shayaan ने अपना माथा उसके माथे से टिकाया था। अगर मैं मर जाती। mahanoor उसकी तरफ मुस्कुरा कर देखते हुए बोलती, बकवास मत करो, कितनी दफ़ा कहा है। shayaan ने एक हाथ इसके चेहरे को दबोचा, तुम गोली खा लो और मैं बकवास भी ना करूँ। mahanoor ने इसका हाथ पीछे करते हुए इसे घूरा, अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो तुमने सोचा मेरा क्या होता। mahanoor की आंखें नम हुई थी। अल्लाह ने हिफाजत की है ना, अब बस कर दो आराम से, अब बस तैयार होकर चलें, हम लेट हो गए हैं। shayaan ने सबको बंद करते हुए mahanoor से कहा। mahanoor ने उसे घूरते हुए पास पड़ा दुपट्टा उठाया था और अपने कंधे पर लिया। shayaan ने उसकी तरफ देखा जो हल्के से मेकअप में भी खूबसूरत लग रही थी। shayaan ने दिल में माशाअल्लाह कहा और इसका हाथ पकड़कर अपने साथ बाहर ले गया। हॉल में सब मौजूद थे, दुल्हन और दूल्हा दोनों स्टेज पर खड़े थे और बाकी सब जोड़ियां आपस में खड़ी बातों में मसरूफ़ थी। आज सबकी ज़िंदगी मुकम्मल थी। हसन शाह की एक हवस ने पूरी ज़िंदगी बर्बाद करने की कोशिश की थी, यहाँ तक कि इसने सब में अपनी सगी औलाद को भी नहीं बख्शा। ज़ैन की खुशियों के साथ खेला और फिर shayaan की खुशियों के साथ साथ इसकी ज़िंदगी को भी नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, पर वो सबसे अलग अपनी सज़ा काट रहे थे। बाकी सब अपनी अपनी ज़िंदगी में मगन और खुश थे। shayaan ने कहा था वो सबने स्टेज के पास जाकर एक फैमिली पिक्चर खिंचवाने के लिए इकट्ठे हो गए। shayaan ने mahanoor की कमर पर हाथ रखकर खुद से करीब कर लिया था और दूसरी तरफ आलम ने तो हुरैन को एक पल के लिए भी खुद से दूर नहीं किया था। ज़ैन ज़रमीन के पीछे पीछे था।
साइम अनाबिया का साया बना हुआ था। हर कोई अपनी अपनी जगह खुश था। ज़िंदगी में मुश्किलात ज़रूर थी, पर आज सबकी मुश्किल दूर होकर खुशियाँ उनके मुंतज़िर रही। पाँच साल बाद। ये क्यों रो रहा है यार? शान महानूर के पास आया था, जिसके पास इसका दो साल का बेटा बैठा रो रहा था। मुझे क्या पता, मुझे कौन सा बता कर रो रहा है? इसको ले जाओ शान, वरना इसको मैं बहुत मारूंगी। महानूर जो इसके रोने से खुद रोने वाली हो चुकी थी, उसकी तरफ देखते हुए बोली, क्या हुआ मेरे बच्चे को? जालिम मम्मा ने मारा है? शान ने महानूर को तरफ इशारा करते हुए कहा, जिस पर महानूर ने उसे घुरा था। जरमीन मम्मा के पास जाना है आपने? रिशान बोला तो बच्चे ने हाँ में सर हिलाया। हाय, अभी ले जाता हूँ आपको, शान मुस्कुराहट के साथ बोला। इसको जरमीन आपी के पास छोड़ कर आया और तुम्हें पता है इसका दिल है इसकी कोई बहन आए और वो दोनों मिलकर खेले। शान जाते हुए महानूर के कान में बोला था, जिस पर महानूर ने जाते हुए शान को कशन मारा। सोचना भी मत, अब कोई और आफत आएगी। महानूर की चीखने की आवाज़ सुनकर शान के चेहरे पर मुस्कुराहट बिखेर गई। शान सीधा बच्चे को ज़मीन के पास ले आया था। उफ वापी, इस आफत को संभाल ले, ये तो जान को आता है हमारे, बस आपके पास आना चाहता है ये। शान इसका दो साल का हदीद देते हुए बोला, जिस पर ज़रमीन मुस्कुराई दी। तुम मत संभालना, अपने बच्चे हमें दे दो, हम तो वेले हैं। जैन इसको घूर कर बोला, जिस पर शान ढीठ बना मुस्कुरा दिया। भाई मैं इसकी बहन का इंतजाम कर लूँ, आप इसका ख्याल रखना। शान ने उसे आंख मारी थी, जिस पर जैन ने इसको पांच उंगलियां दिखाते हुए लानत भेजी। ज़रमीन बस इसको मुस्कुराते हुए देखती रहेगी। बस कर दे यार, आप दोनों भी तंग ना करें, देखिए सो भी गया है। ज़रमीन ने गोद में लेटे हदीद को बेड पर लिटाया, जिस पर जैन मुस्कुरा दिया। तुम्हारी गोद में सुकून बहुत है यार, क्या करे। जैन मुस्कुराहट के साथ बोलते हुए इसकी गोद में सर रख गया। ज़रमीन मुस्कुराई थी। ज़रमीन का भी एक बेटा था जो वही हदीद के साथ सो रहा था। जैन अब ज़रमीन से बातें कर रहा था और ज़रमीन इसके बालों में हाथ फेरते हुए इसकी बातों का जवाब दे रही थी। शाहजी मैंने नहीं उठना, आप इसको संभाल लें। हुरैन सोई हुई थी और अपनी दो माह की बेटी के लिए बोली, जिस पर आलम शाह ने पकड़ा रखा था। नैन थोड़ा सा भी तो तंग नहीं करती और एक तुम हो मेरी जान के साथ ऐसा करती हो। आलम इसको सुला चुका था और आराम से बेबी कार्ट में डाल दिया था। शाहजी मुझे सोना है, बस अभी मत बोलें। हुरैन नींद में बोल रही थी। दोनों लंदन में थे क्योंकि वही हुरैन की सर्जरी हुई थी और अब वही इनकी बेटी भी पैदा हुई थी। केस थोड़ा मुश्किल था, इसीलिए आलम ने वही रहने का फैसला किया था। शाहजी मत तंग करे, सोने दे, आप दोनों मेरी नींद के दुश्मन हैं। हुरैन आलम के छूने पर अब इसे खुद से पीछे करते हुए बड़बड़ाई। मैं जितना शुक्र अदा करूँ उतना कम है मेरे रब का, बहुत करीम है। आलम ने हुरैन को खुद के करीब करते हुए इसके चेहरे की तरफ देखा था और सामने काट पर लेटी अपनी बेटी को देखकर खुश होते हुए अल्लाह का शुक्र अदा किया था। क्या सोच रहे हैं शाहजी? हुरैन नींद में से आंखों को खोलते हुए इसकी तरफ देखते हुए बोली, यही सोच रहा था कि पाकिस्तान जाते हुए चार बच्चे लेकर जाएं या छः। आलम ने शरारत से उसकी तरफ देखा था, जिस पर इसने उसकी बात सुनकर पूरी आंखें खोल दी। शाहजी ना करे, एक अभी दो माह की है और मेरी जान जा रही है और आप छह बच्चे और वो कैसे करूँगी मैं? हुरैन सीधे होकर बैठ गई। आलम का कहकहा बुलंद हुआ था और हुरैन को इतना सीरियस देखकर हंस दिया। शाहजी मेरा मजाक बना रहे हैं? हुरैन मुंह बनाते हुए दूसरी तरफ रुख कर गई।
शाह की जान, मुझे मालूम है मेरी नैन को अभी खुद अपनी मम्मा की ज़रूरत है। आलम प्यार भरे लहजे में बोलते हुए आखिरी में हंस दिया। शाह जी, मैं आप सच में नहीं बोलूँगी आपसे। I am sorry नैन, तुम में मेरी जान बसती है और तुम्हारी ज़िंदगी के साथ मेरी ज़िंदगी बसती है। तुम्हें बात बता नहीं सकता इस वक्त मेरी क्या हालत थी जब डॉक्टर ने कहा कि तुम प्रेग्नेंट हो। मुझे नहीं मालूम था खुश हो या फिर खुद से लड़ूँ, क्योंकि डॉक्टर ने साफ मना कर दिया था तुम्हें इस सब के लिए, पर अल्लाह ने हमारा साथ दिया है और तुमसे मेरी ज़िंदगी है। इन तुम दोनों से बढ़कर मेरे लिए कोई भी नहीं है। आलम इस पर झुका, इसके माथे पर लब रख के बोला। हुरैन खुश होते हुए इसके साथ लग गई थी। दोनों की ज़िंदगी को इनकी बेटी के मुकम्मल कर दिया था। ख़त्म शुद। सो नॉवल हो गया फाइनली एंड I hope आपको नॉवल पसंद आया होगा। नॉवल पसंद आया है तो मुझे अपना रिस्पॉन्स दें, बताएं आपको नॉवल कैसा लगा है। और जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स करके अपनी राय देते रहिए। सो मिलते हैं न्यू नॉवल के साथ, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।